नमस्ते मेरे प्यारे भाई, प्रॉफिट लॉस लाभ हानि railway के लिए पूरा कंप्लीट पढ़ने के बाद अब मैं आपको पढ़ाऊंगा DISCOUNT, छूट, बट्टा। मैं पहले बता चुका हूं कि प्रॉफिट लॉस DISCOUNT, चाहे आप railway की बात करें, चाहे आप SSC की बात करें मेरे दोस्तों, चाहे किसी भी स्टेट एग्जाम की बात करें, अर्थमेटिक का सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला टॉपिक है। और ये जो वीडियो होगी इसमें मैं DISCOUNT के ntpc, RPF, ALP, group D और जेई, इन सभी एग्जाम के बढ़िया बढ़िया आज तक railway ने जितने भी अच्छे सवाल पूछे हैं, यूनिक क्वेश्चन है, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, कंफ्यूज कर देने वाले क्वेश्चन हैं, मैं आपको सारे के सारे कराऊंगा। और इन सवालों को अगर आपने कर दिया तो मुझे पूरा विश्वास है कि आपका DISCOUNT को लेकर डर खत्म हो जाएगा और आप पेपर में भी जो इस चैप्टर से क्वेश्चन पूछा जाएगा एक सवाल आप उसको ठीक करके आओगे। एक वीडियो आपको एक सवाल की गारंटी देती है, तो आप इसको शुरू से लेकर आखिर तक देखना, किसी भी सवाल को मिस मत करना। अगर आप बहुत कमजोर हैं पढ़ने में या आपने बिल्कुल तैयारी नहीं की है तो आप साथ-साथ हर सवाल का नोट्स भी बना लेना और एग्जाम में जाने से पहले इसको रिपीट करके जरूर जाना मेरे प्यारे भाई, रिवाइज करके, ठीक है। प्रॉफिट लॉस की जो वीडियो आपको हमारे इसी यूट्यूब चैनल पे मिल जाएंगी। देखिए यहां पर ये दोनों वीडियो हमने अपलोड कर दी है, profit loss part one part two, ठीक है ना। दोनों में तीस पैंतीस पैंतीस के आसपास सवाल है, आप जरूर देखिएगा। यहां पे बाकी प्लेलिस्ट बनी हुई है railway के कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए, आप इस प्लेलिस्ट में जाओ मेरे दोस्त, यहां पे railway practice series, railway practice series playlist बनी हुई है जिसमें मैंने NUMBER SYSTEM, SIMPLIFICATION, घातांकरणी, एलसीएम एचसीएफ, ठीक है, एलसीएम एचसीएफ लगभग चार लाख बच्चों ने वीडियो देखी है, PERCENTAGE, RATIO, अनुपात पूरा पढ़ा दिया, लाभ हानि पढ़ा दिया। और अब हम मेरे प्यारे भाई यहां शुरू कर रहे हैं DISCOUNT, ठीक है। ये एक प्रैक्टिस सेशन है जिसमें मैंने बहुत सारे अच्छे अच्छे सवाल लिए हैं और इन सवालों का सोर्स क्या है, ये सवाल जो है हमारी इस बुक, दिखाना ये रही हमारी इस बुक railway की जो कंप्लीट प्रैक्टिस बुक है maths की, जिसमें चार हजार क्वेश्चंस हमने डाले railway के ही प्रीवियस ईयर, यहां से मैं सवाल ले रहा हूं, ठीक है जी। इसमें तो खैर आपको और भी एक्स्ट्रा क्वेश्चन मिल जाएंगे प्रैक्टिस के लिए, पर मैं तो आपको तीस पैंतीस के आसपास सवाल कराऊंगा। इसमें टोटल सिक्सटी क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो अगर किसी बच्चों को और एक्स्ट्रा सवाल प्रैक्टिस करने हैं तो यहां से जरूर कर लें भैया। इस बुक को आप ऑनलाइन ऑर्डर कर लो, अमेजन फ्लिपकार्ट से आपको आसानी से मिल जाएगी। आ जाइए, ठीक है जी। पहला ही सवाल आपके सामने है, what is the discount percentage in buy five get three scheme. पांच खरीदें तीन मुफ्त पाएं की योजना में छूट प्रतिशत कितना है। आपने देखा अक्सर आप शॉपिंग मॉल में जाते हो, आप शॉपिंग मॉल में गए, हु लुलु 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 हु शॉपिंग मॉल है, उसकी दुकान के बाहर लिखा है पांच खरीदे तीन मुफ्त पाएं, कितना परसेंट DISCOUNT है? DISCOUNT कौन देता है? दुकानदार। आप दुकानदार के नजरिए से देखो, दुकानदार कह रहा है कि भाई साहब आप मुझे पांच ही वस्तु का पैसा दो और मैं आपको तीन वस्तु फ्री दूंगा, यानी कि आप अपने घर आठ वस्तु ले जाओ। तो दुकानदार आपको पांच प्लस तीन, दुकानदार आपको कितनी वस्तु देता है? पांच प्लस तीन आठ वस्तु देता है दुकानदार। दुकानदार टोटल आपको आठ आर्टिकल देता है टोटल, और आठ में से पांच आर्टिकल का ही दुकानदार पैसा लेता है, यानी कि आठ में से तीन आर्टिकल वो आपको फ्री देता है। क्लियर है? तो जब भी ऐसा सवाल आए नीचे आपको लिखना है कि टोटल कितने आर्टिकल दिए और ऊपर आपको लिखना है फ्री कितने हैं, और यही आपका DISCOUNT हो जाएगा। एक बटे आठ साढ़े बारह परसेंट होता है बच्चों, तो तीन बटे आठ साढ़े बारह का तीन गुना साढ़े सैंतीस परसेंट DISCOUNT होता है। ध्यान रखिएगा, ए ऑप्शन सही है इस सवाल का। पहला सवाल एकदम बेसिक रहा। आगे, एक वस्तु का अंकित मूल्य या फिर एमआरपी अट्ठारह सौ बीस रुपए है, सेलिंग प्राइस विक्रय मूल्य चौदह सौ बीस रुपए है, DISCOUNT PERCENTAGE क्या है? अंकित मूल्य कितना है मेरे दोस्तों? मार्क प्राइस अट्ठारह सौ बीस। अब अट्ठारह सौ बीस का सामान बेचा कितने में है? चौदह सौ बीस में। छूट का प्रतिशत कितना है मेरे प्यारे भाइयों? DISCOUNT किस पे दिया जाता है? ठीक है जी, DISCOUNT किसको बेस मान के निकाला जाता है? अंकित मूल्य, मार्क प्राइस को बेस मान के। अगर आपको कॉन्सेप्ट ना पता हो तो पहले तो आपको कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि भाई DISCOUNT क्या होता है। अगर आपको DISCOUNT PERCENTAGE निकालना है, ये लिखा हुआ है DISCOUNT PERCENTAGE निकालना है तो DISCOUNT बटे मार्क प्राइस गुणा हंड्रेड परसेंट, ये रहा कॉन्सेप्ट। कॉन्सेप्ट किंग बुक में लिखा हुआ है भैया, ये DISCOUNT PERCENTAGE बराबर DISCOUNT बटे मार्क प्राइस गुणा सौ परसेंट। और DISCOUNT जो होता है मेरे दोस्तों होता है अंकित मूल्य mark price minus selling price. ठीक है, DISCOUNT कभी भी सौ परसेंट से ज्यादा नहीं हो सकता। अगर भाई हमने अट्ठारह सौ बीस की वस्तु चौदह सौ बीस में बेची है तो हमने चार सौ रुपए का DISCOUNT दिया, चार सौ रुपए का, कितने के सामान पर? अट्ठारह सौ बीस रुपए के सामान पर। यही बात हुई है, आप बोलोगे हाँ सर। PERCENTAGE में कितना? इंटू हंड्रेड परसेंट ही आ जाएगा। तो आप मुझे, अ, देखेंगे कि एक जीरो से एक जीरो कट गया और ये दो से और भी कट गया, ये दो से और भी कट गया बीस बार, और ये दो से कट गया मेरे दोस्तों इक्यानवे बार, नाइन्टी वन। तो आ जाएगा दो हजार बटे इक्यानवे परसेंट, यानी कि पूरा पूरा तो नहीं कट रहा मेरे दोस्तों, यानी कि इस सवाल का आंसर फिर एग्जैक्ट नहीं है, अप्रोक्स है। यानी कि इक्यानवे दूनी एक सौ बयासी, इक्यानवे दूनी एक सौ बयासी हो जाएगा, वन एट्टी टू बच जाएगा अठारह, एक सौ अस्सी, फिर इक्यानवे दूनी फिर एक सौ बयासी, यानी कि लगभग बाईस परसेंट के आसपास आएगा। तो लगभग अप्रोक्स बाईस परसेंट DISCOUNT है, ग्रुप डी के पेपर का सवाल है। तो छूट हमेशा अंकित मूल्य को बेस मान के निकाली जाती है। आगे सवाल नंबर तीन, एक दुकानदार वस्तु की कीमत में 41% की वृद्धि करता है, फिर मुद्रित मूल्य पर 41% की छूट देता है, कुल लाभ या हानि परसेंट क्या है? मेरे भाई ध्यान से सुनिएगा, बहुत प्यारा तरीका बताऊंगा। हालांकि पहले बेसिक समझते, एक दुकानदार वस्तु की कीमत 41% की वृद्धि करता है। देखिए जैसे आप कोई भी सामान बनाते हो, सामान को बनाने में जो खर्चा आता है वो होता है कॉस्ट प्राइस। फिर आप ना कोई भी कंपनी होती है एक लेबल लगाती है, जैसे यहाँ पे हमने शर्ट पहन रखी है, पीछे यहाँ पे कंपनी का ब्रांड लगा हुआ है, उस पर प्राइस लिखा होता है। तो हम कंपनी का सामान का मार्क प्राइस अपनी मर्जी से फिक्स करते हैं। तो भाई एक दुकानदार वस्तु का जो अंकित मूल्य है, जो मार्क प्राइस है, मार्क प्राइस वो कॉस्ट प्राइस से 41% बढ़ाकर रखता है। यानी कि अगर 100 रुपए की वस्तु बनी है तो उसने 141 रुपए का स्टिकर लगा के चिपका दे कि भाई ये वस्तु का एमआरपी 141 है। इसे हम मार्क प्राइस, अंकित मूल्य, सूची मूल्य, लिस्ट प्राइस, मुद्रित मूल्य, प्रिंटेड प्राइस, सब एक ही बात है, एमआरपी जिसे बोलते हैं। फिर वो मार्क प्राइस पर 41% की छूट देता है। मार्क प्राइस पर आप 41% की छूट देते हो और छूट देने के बाद आप जिस प्राइस में बेचते हैं वो है सेलिंग प्राइस। कुल लाभ या हानि क्या हुआ? तो लाभ या हानि का मतलब कैसे भैया? सीपी का सामान मेरे प्यारे भाई एसपी में बिका, क्रय मूल्य ये विक्रय मूल्य, तो क्रय मूल्य का सामान जितने परसेंट ज्यादा में बिकेगा वही आपका प्रॉफिट या लॉस आएगा मेरे भाई। तो कुछ नहीं करना, पहले 41% बढ़ाया सीपी को, फिर 41% घटाया, तो प्रॉफिट जो लॉस होगा वो प्लस इकतालीस और माइनस इकतालीस का सक्सेसिव होगा। आपको पता है एक्स और माइनस एक्स का सक्सेसिव कितना होता है, एक्स स्क्वायर बटा हंड्रेड परसेंट, और हमेशा माइनस आएगा मेरे प्यारे भाई। एक्स और माइनस एक्स का सक्सेसिव एक्स स्क्वायर बटे हंड्रेड परसेंट डिक्रीज कम ही होता है। तो इकतालीस का स्क्वायर सोलह सौ इक्यासी बटे सौ, यानी कि सोलह पॉइंट आठ वन परसेंट का आपको लॉस होगा। माइनस साइन बताता है लॉस, 16.81% का आपको लॉस होगा और आंसर है ये। ठीक है मेरे प्यारे भाई, आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। अगला सवाल लेंगे। एक जी सवाल नंबर चार मेरे प्यारे भाई बिल्कुल ऐसा ही है। सवाल नंबर चार बिल्कुल ऐसा ही है। इस सवाल को सॉल्व करो आरपीएफ सब इंस्पेक्टर के पेपर का। यह सवाल इतना ज्यादा पेपर में पूछा गया जिसकी कोई हद नहीं। तो इस सवाल को सॉल्व करो और ठीक ठीक करके मुझे कमेंट में बताना। ये तो मैंने आपको बहुत डिटेल में लिख के बताया, ये सब आपको परीक्षा में लिखना नहीं है, ये सब आपको पेपर में लिखना नहीं, हमने केवल आपको समझाने के लिए लिखा है। इसका सॉल्यूशन तो मात्र ये है। ठीक है, सॉल्व करो, कमेंट में आंसर बताना मुझे क्या सही है, ये बताइए।
एक सेलर ने अपनी वस्तुएं 20% की छूट पर बेची, लेकिन प्रत्येक वस्तु का अंकित मूल्य लागत मूल्य से 30% अधिक निर्धारित किया। लाभ प्रतिशत बताओ। ग्रुप डी के पेपर का सवाल है। देखिए, एक दुकानदार अपनी वस्तुएं 20% छूट पर बेचता है, लेकिन प्रत्येक वस्तु का अंकित मूल्य लागत मूल्य से 30% अधिक फिक्स करता है। यानी कि मैं ये कह सकता हूं कि वस्तु का जो मार्क प्राइस है, वस्तु का जो अंकित मूल्य है, वो कॉस्ट प्राइस से 30% ज्यादा है। आर्टिकल का जो मार्क प्राइस है वो कॉस्ट प्राइस से 30% ज्यादा है। मार्क प्राइस आएगा, फिर मार्क प्राइस पे 20% DISCOUNT देने के बाद बेचा जाता है, सामान को बेचा जाता है। तो प्रॉफिट PERCENTAGE क्या होगा मेरे प्यारे भाई? प्रॉफिट जब भी निकालोगे ना आप, वो 30 और माइनस बीस का सक्सेसिव होगा। फॉर्मूले से भी निकाल सकते हो, 100 मान के भी कर सकते हो मेरे दोस्तों। प्रॉफिट देखो, मार्क प्राइस कॉस्ट प्राइस से कितने परसेंट ज्यादा, इसे हम बोलते हैं मार्कअप PERCENTAGE. किसी वस्तु का अंकित मूल्य क्रय मूल्य से 30% ज्यादा है तो यही आपका मार्कअप है। मार्कअप परसेंट का मतलब किसी वस्तु का मार्क प्राइस कॉस्ट प्राइस से कितने परसेंट बढ़ाकर लगाया गया है। फिर आपने मार्क प्राइस पे 20% DISCOUNT दिया, DISCOUNT, DISCOUNT समझ में आया? तो जो प्रॉफिट होगा वो मार्कअप PERCENTAGE DISCOUNT PERCENTAGE का सक्सेसिव होता है। तो वस्तु पर होने वाला जो लाभ होगा वो 30 और माइनस बीस का सक्सेसिव होगा। सक्सेसिव का फॉर्मूला होता है x plus y plus x y बटे सौ। DISCOUNT हमेशा नेगेटिव होता है, क्योंकि DISCOUNT का मतलब अंकित मूल्य को कम करना, छूट देकर बेचना, मार्क प्राइस को कम करके बेचना। तो 30 माइनस बीस माइनस तीस गुणा बीस बटे सौ, ये कितना आएगा बेटा? ये आ जाएगा, ये कट गया भैया, दस माइनस छह चार परसेंट। तो आपको वस्तु पर 4% का लाभ होगा, जो कि मेरा पहला ऑप्शन है। ठीक है जी, ये कॉन्सेप्ट यहां पर बहुत अच्छी तरीके से समझाया होगा जी हमने। हैं, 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 हम्म, हम्म, ये रहा, ये वाला नहीं है, यस, ये देखिए, ये देखिए, मार्कअप पर प्रॉफिट लॉस PERCENTAGE जो है वो m minus D minus M गुणा डी बटे सौ परसेंट के बराबर होता है। अगर किसी वस्तु को, अगर किसी व-, कोई व्यापारी अपने माल पर क्रय मूल्य से एम परसेंट अधिक मूल्य अंकित करता है, एम परसेंट मार्कअप करता है, लागत मूल्य क्रय मूल्य से एम परसेंट ज्यादा है, फिर अंकित मूल्य पर डी परसेंट की छूट देता है, तो लाभ या हानि होगा M minus D minus M गुणा डी बटा सौ परसेंट। सीधा डायरेक्ट फॉर्मूला है, मन में बिठा लीजिए, याद कर लीजिए। मार्कअप PERCENTAGE DISCOUNT PERCENTAGE का सक्सेसिव इफेक्ट ही प्रॉफिट या लाभ लॉस होता है। पॉजिटिव आएगा तो प्रॉफिट है, अगर आपका आंसर निगेटिव आता है, माइनस में आता है तो लॉस है।
जैसे मैं आपको एक सवाल और करवाता हूं, देखिए सवाल नंबर छह, ये क्वेश्चन rrb ग्रुप डी के पेपर का है कि एक वस्तु को उसके अंकित मूल्य पर बेचने से 18% लाभ होता है। अगर आप किसी वस्तु को अंकित मूल्य पर बेचते हो, यानी कि कोई DISCOUNT नहीं देते, ध्यान सुनना, अगर आप सामान पर कोई DISCOUNT नहीं दोगे, इसका मतलब क्या है जल्दी से बताओ। एक दाम की दुकान में चले गए, देखा ना हर मोहल्ले में होती है मेरे दोस्तों एक दाम की दुकान, साड़ी की एक दाम की दुकान। अगर नो DISCOUNT, कोई छूट ना दी जाए, अगर किसी वस्तु पर कोई छूट ना दी जाए तो इसका मतलब है सामान का जो अंकित मूल्य है, जो एमआरपी है, उसी पर बेचा जाएगा मेरे प्यारे भाई। और आपने मार्क प्राइस क्रय मूल्य से जितना परसेंट एबव रखा होगा, यानी कि जो मार्कअप PERCENTAGE होगा, उतना ही फिर आपको प्रॉफिट हो जाएगा मेरे भाइयों। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर ये कॉन्सेप्ट है। अब बोला गया कि एक वस्तु को अंकित मूल्य पर बेचते, यानी कि आप कोई DISCOUNT नहीं देते तो 18% लाभ होता है। इसका मतलब मार्क प्राइस पर बेचने से 18% लाभ होता है, तो वस्तु का जो मार्क प्राइस है वो कॉस्ट प्राइस से 18% ज्यादा है, ये 18% मार्कअप प्रतिशत है। अगर आप अंकित मूल्य पर 10% की छूट देंगे तो कितना लाभ होगा? तो भैया लाभ क्या होगा फिर? 18 और माइनस 10 का सक्सेसिव, 18 माइनस 10 माइनस 18 गुणा 10 बटे 100। अब ये आपको डायरेक्ट सोचना है मेरे दोस्तों, कुछ ज्यादा लिखना नहीं है भाई। 18 माइनस 10 8 आ गया, 18 दो एक सौ अस्सी बटे सौ वन पॉइंट एट, आठ में से वन पॉइंट एट माइनस करेंगे तो 6.2%। तो यहां आपको 6.2% का लाभ होगा, पॉजिटिव आ रहा है, डी ऑप्शन। आगे आइए सवाल नंबर 7, ये ntpc के पेपर का है। एक वस्तु का क्रय मूल्य अंकित मूल्य का 75% है, अगर 15% की छूट दी जाती है तो लाभ या हानि प्रतिशत क्या होगा? देखो भाई यहां काफी आसान डाटा है, 100 मान के भी कर सकते हैं। एक वस्तु का कॉस्ट प्राइस मार्क प्राइस का 75% है, सीपीएमपी का 75%, यानी कि अगर वस्तु का क्रय मूल्य अंकित मूल्य का 75%, यानी कि मार्क प्राइस अगर 100 रुपए है तो वस्तु का कॉस्ट प्राइस 75 रुपए है, ठीक बात। अगर सामान पर 15% की छूट दी जाती है, अगर सामान पर 15% की छूट दोगे तो लाभ क्या होगा, लाभ या हानि प्रतिशत बताओ। 100 रुपए एमआरपी है, अगर 100 रुपए पे 15% की छूट दोगे तो सामान कितने में बिकेगा, 85 में। अगर 100 पे 15% की छूट दोगे तो सामान कितने में बिकेगा, 85 में। 100 पे छूट तो एमआरपी पे दी जाती है, सामान 85 में बिकेगा। लाभ या हानि क्या होगा आप बताओ। 75 रुपए का सामान, 75 के क्रय मूल्य का सामान 85 में बिका तो आपको प्रॉफिट होगा भाई, लॉस होने वाला नहीं है।
ये दोनों आंसर कट गए। पिछहत्तर का सामान पिचासी में बिकेगा तो आपको दस रुपए का प्रॉफिट होगा पिछहत्तर पर, जो कि पांच से चला जाएगा मेरे प्यारे भाई दो बटे पंद्रह, और दो बटे पंद्रह, पंद्रह परसेंट तो नहीं होता, पंद्रह परसेंट तो नहीं होता, यानी कि आंसर तेरह पॉइंट तीन तीन, कि एक बटे पंद्रह क्या होता है छह पॉइंट छह छह परसेंट, और जब मैं इसका दुगुना करूंगा तो thirteen point three three percent profit आ जाएगा। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बहुत बढ़िया है। आइए अगला सवाल, सवाल नंबर है आठ, और ये समझिए कि अगला टाइप है। पहले मैं इंपॉर्टेंट टाइप करवा दे रहा हूं, ये सवाल आसान है लेकिन ये टाइप बहुत इंपॉर्टेंट है। एक व्यापारी अंकित मूल्य पर पंद्रह परसेंट छूट देता है, उन्नीस परसेंट लाभ प्राप्त करने के लिए क्रय मूल्य, अपने माल पर क्रय मूल्य से कितना अधिक मूल्य अंकित करना चाहिए। ध्यान सुनने, एक व्यापारी अपने सामान पर पंद्रह परसेंट की छूट देता है, व्यापारी की इच्छा है मैं उन्नीस परसेंट लाभ कमाऊं, तो कॉस्ट प्राइस से कितना अधिक मूल्य अंकित करना चाहिए PERCENTAGE में बताना है। जैसे पहले आप सामान खरीदते हैं, फिर उसका मार्क प्राइस फिक्स करते हैं, फिर आप मार्क प्राइस पर DISCOUNT देते हैं पंद्रह परसेंट, और इस प्रोसेस में आपको उन्नीस परसेंट लाभ हुआ। तो अगर आप उन्नीस परसेंट लाभ कमाना चाहते हैं तो अंकित मूल्य क्रय मूल्य से कितने परसेंट एबव आपको रखना पड़ेगा। तो भैया अगर किसी भी सवाल में DISCOUNT PERCENTAGE, प्रॉफिट PERCENTAGE दिया है तो सवाल में सीपी से एमपी का RATIO आसानी से निकाल सकते हैं। सीधा फॉर्मूला है hundred minus D upon hundred plus P, hundred minus D upon hundred plus P, सीधा फॉर्मूला है सीपी से एमपी का। नहीं जानते आप ये फॉर्मूला, यहां पे मैंने समझाया। एक बात ध्यान रखिएगा सभी लोग, एक बात ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा बड़ा कर दें क्या, कॉस्ट प्राइस पे प्रॉफिट कमाने के बाद भी सेलिंग प्राइस आता है, मार्क प्राइस पे DISCOUNT देने के बाद भी सेलिंग प्राइस आता है। कॉस्ट प्राइस में प्रॉफिट ऐड करने के बाद भी सेलिंग प्राइस आता है, सेलिंग प्राइस बराबर कॉस्ट प्राइस प्लस प्रॉफिट, और मार्क प्राइस पे DISCOUNT देने के बाद भी सेलिंग प्राइस आता है। समझ में आया कि नहीं? आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में आया है, बिल्कुल सही। अगर आपको किसी वस्तु पर पी परसेंट लाभ है और आपने मार्क प्राइस पे डी परसेंट का DISCOUNT दिया है, डी परसेंट, तो सेलिंग प्राइस जो होगा वो क्या होगा? सौ परसेंट पे पी परसेंट लाभ है, कॉस्ट प्राइस का हंड्रेड प्लस पी परसेंट, हर चीज अपना पे सौ परसेंट होती है, सौ परसेंट पे डी परसेंट DISCOUNT दिया तो सेलिंग, सेलिंग प्राइस क्या होगा, मार्क प्राइस का 100 माइनस डी परसेंट। अगर आप इन दोनों को बराबर कर दोगे, दोनों को बराबर कर दोगे तो सीपी से एमपी का RATIO आएगा 100 minus D upon 100 plus P, 100 minus D upon 100 plus P, 100 minus D upon 100 plus P. ये फॉर्मूला है मेरे प्यारे भाइयों जो आपको याद होना चाहिए। अब यहां पे देखिए, आपने 15% छूट दी तो DISCOUNT है 15, 100 माइनस पंद्रह पिचासी, प्रॉफिट हुआ 19%, तो 100 प्लस 19 119। ये किससे चला जाएगा, 17 से, 17 पंजे पिचासी और 17 सत्ते 119। सवाल में पूछा है अंकित मूल्य क्रय मूल्य से कितना अधिक होना चाहिए, यानी कि अगर वस्तु का कॉस्ट प्राइस 5 रुपए है तो मार्क प्राइस 7 रुपए। वस्तु का कॉस्ट प्राइस अगर 5 रुपए है, सीपी 5 रुपए, तो मार्क प्राइस 7 है, तो मार्क प्राइस कॉस्ट प्राइस से कितना ज्यादा है, मार्क प्राइस कॉस्ट प्राइस से 2 ज्यादा है। एक बटे पांच बीस परसेंट, दो बटे पांच चालीस परसेंट। तो अंकित मूल्य क्रय मूल्य से 40% अधिक होना चाहिए। आंसर इसका ए विकल्प आ जाएगा। ये बताइए ग्रुप डी के पेपर का एक और सवाल, भाई ये वो सवाल है जो पेपर में थोक के भाव में आते हैं, थोक के भाव में। एक सेलर अंकित मूल्य पर 30% की छूट देता है, फिर भी वह 10% का लाभ कमाता है। 30% छूट के बावजूद भी 10% लाभ कमा रहा है। अंकित मूल्य क्रय मूल्य से कितना परसेंट अधिक है? अब देखिए डायरेक्ट करो जल्दी से, सीपी से एमपी का RATIO 100 माइनस डी। किसी भी सवाल में छूट प्रतिशत पता है, लाभ प्रतिशत पता है, तो क्रय मूल्य से अंकित मूल्य का अनुपात निकाल सकते हैं। सीपी बटे एमपी 100 माइनस डी, 100 माइनस तीस सत्तर अपॉन 100 प्लस पी, 100 प्लस दस एक सौ दस। तो सीपी से एमपी का RATIO आ गया मेरे प्यारे भाई, ये सात ग्यारह, सीपी से एमपी का RATIO सात ग्यारह आ गया। अंकित मूल्य क्रय मूल्य से कितना प्रतिशत अधिक है? कॉस्ट प्राइस 7 है तो मार्क प्राइस 11 है। वस्तु का कॉस्ट प्राइस 7 है तो मार्क प्राइस 11 है, तो मार्क प्राइस कॉस्ट प्राइस से कितना ज्यादा है? चार, चार बटे सात। अब आप बताओ एक बटे सात होता है 14.28%, तो चार बटे सात क्या होगा इसका 4 गुना, यानी कि मेरे दोस्तों ये लगभग 57% के आसपास आएगा, 57% के आसपास। पहला ऑप्शन खत्म कर लोगे आप, बोलोगे सर हम तो उड़ा देंगे अब इसे। सवाल नंबर 10, ये जो है rrb ग्रुप डी के पेपर का है। बताइए मेरे प्यारे भाई, ग्रुप डी के पेपर का सवाल टनाटन आपको बताना है, हल्का सा चेंज है। एक दुकानदार, एक दुकानदार 10% छूट देने के बाद 45 रुपए पर वस्तु की दर से 25 वस्तु बेचता है और 50% लाभ कमाता है। एक दुकानदार 10% छूट देता है और 50% का लाभ कमाता है। अगर कोई छूट ना दी जाए तो लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। भाई कितनी वस्तु बेच रहा है, कितने रुपए में बेच रहा है, मुझे इससे कोई मतलब नहीं है। बस सवाल यह है कि एक दुकानदार 10% DISCOUNT देता है और 50% लाभ कमाता है।
मेरे भाई DISCOUNT PERCENTAGE पता है, प्रॉफिट PERCENTAGE पता है, तो सीपी से एमपी का RATIO आ जाएगा। हंड्रेड माइनस डी, सौ माइनस दस नब्बे अपॉन हंड्रेड प्लस पी, सौ प्लस पचास एक सौ पचास। ये किससे कट गया? तीस से, तीस तिया नब्बे और तीस पंजे डेढ़ सौ, तीन RATIO पांच आ गया। बोला अगर कोई छूट ना दी जाए तो लाभ प्रतिशत क्या होगा? अगर आप किसी सामान पे कोई छूट नहीं देते हो, इसका मतलब आप सामान को मार्क प्राइस पर बेचोगे, सेल एट मार्क प्राइस, सामान को अंकित मूल्य पर बेचोगे। अगर कोई दुकानदार बड़ा ढीठ है, कोई छूट ही नहीं देता, तो जो उसने स्टिकर पे प्राइस लगाया, जो एमआरपी है, उसी पे वस्तु को बेचेगा। यानी कि सवाल इतना सा है कि अगर सामान को एमआरपी पे बेचा जाए तो क्या लाभ होगा। वस्तु का कॉस्ट प्राइस तीन है, सीपी तीन है, अगर तीन रुपए का सामान बिना किसी DISCOUNT के बेचोगे तो पांच में बिकेगा, तीन का सामान पांच में बिकेगा तो कितना प्रॉफिट होगा? दो। दो बटे तीन क्या होता है बेटा? एक बटा तीन thirty three point three three percent और दो बटा तीन sixty six point six six percent आ जाएगा सी ऑप्शन। कुछ भी नहीं है सवाल में, आगे आइए। ये बताओ सवाल नंबर ग्यारह ग्रुप डी के पेपर का क्वेश्चन है मेरे भाई। देखो इस सवाल में PERCENTAGE ना पूछ के एक लेवल आगे पूछ लिया है। कॉन्सेप्ट वही है कि एक आर्टिकल का कॉस्ट प्राइस बारह सौ रुपए है, एक सेलर दस परसेंट की छूट पर बेचकर पंद्रह परसेंट का लाभ अर्जित करना चाहता है। आपको सामान का कॉस्ट प्राइस दिया हुआ है, क्रय मूल्य बारह सौ रुपए। एक दुकानदार दस परसेंट छूट देकर बारह कितना पंद्रह परसेंट प्रॉफिट कमाना चाहता है। आपसे पूछा अंकित मूल्य कितना रखना होगा और आंसर लगभग में बताना है। मेरे भाई आपको प्रॉफिट पता है, DISCOUNT PERCENTAGE पता है, तो सीपी से एमपी का RATIO निकाल सकते हैं। सीपी बटे एमपी बराबर hundred minus D upon hundred plus P. Discount कितना है? दस परसेंट, सौ माइनस दस नब्बे। प्रॉफिट कितना हुआ? पंद्रह परसेंट, सौ प्लस पंद्रह एक सौ पंद्रह। फॉर्मूला लग गया hundred minus D upon hundred plus P. ये पांच से कट भी रहा है तो मैं काट लूंगा, पांच से कट रहा है अट्ठारह बार, ये पांच से कट रहा है बेटे तेईस बार। ये वस्तु के क्रय मूल्य से अंकित मूल्य का अनुपात आ गया। वस्तु का क्रय मूल्य कितना है? बारह सौ रुपए, यानी कि अट्ठारह की वैल्यू, अट्ठारह यूनिट के लिए सवाल में बारह सौ रुपए दी है। आपसे पूछा है सवाल का मार्क प्राइस, तेईस की वैल्यू पूछी है। अगर अट्ठारह की वैल्यू बारह सौ रुपए तो एक यूनिट की वैल्यू आ गई बारह सौ बटे अट्ठारह। आपसे तेईस यूनिट की वैल्यू पूछे तो मल्टीप्लाई बाई तेईस रुपए, ये वस्तु का अंकित मूल्य आपको रखना पड़ेगा। जाहिर सी बात है छह से जाएगा, छह दूनी बारह और छह तीन अट्ठारह आएगा छियालीस सौ बटे तीन। अगर आप तेईस दूनी छियालीस सौ, छियालीस सौ को तीन से भाग करेंगे तो पैंतालीस सौ बटे तीन पंद्रह सौ और सौ बटे तीन आएगा thirty three point three three. तो सामान का जो मार्क प्राइस है वो आपको पंद्रह सौ तैतीस रुपए के आसपास रखना पड़ेगा, डी ऑप्शन पंद्रह सौ तैतीस।
हल्की कैलकुलेशन है, कोई बहुत ज्यादा इसमें दम नहीं है। सवाल अगला फिर से आ गया rrb ग्रुप डी का, ये बताओ। एक व्यापारी ने वस्तु का मूल्य क्रय मूल्य का एक सही दो बटे पांच गुना अंकित किया और उसने अंकित मूल्य के सत्रह बटे बीस पर बेच दिया, लाभ प्रतिशत बताओ। लाभ का मतलब होता है क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का अनुपात। देखो तीन ही चीजें होती हैं, तीन ही प्राइस होते हैं, cost price, mark price, selling price, तीन ही होते हैं। एक व्यापारी ने एक वस्तु का मूल्य क्रय मूल्य का एक बटे एक सही दो बटे पांच गुना अंकित किया। एक सही दो बटे पांच गुना का मतलब पांच एकम पांच और दो सात बटे पांच गुना अंकित किया, सात बटे पांच गुना, और अंकित मूल्य के सत्रह बटे बीस पर बेचा। देखो सौ मान के भी हो जाएगा, फॉर्मूले से भी हो जाएगा, जो आप करना चाहो वो आप कर सकते हो मेरे प्यारे भाई। आप ऐसे देखो, जैसे कॉस्ट प्राइस, एक आर्टिकल का कॉस्ट प्राइस सौ रुपए मान लिए मैंने, सौ रुपए। अगर क्रय मूल्य सौ रुपए है तो जो प्राइस है वो क्रय मूल्य का एक बटे दो पांच गुना अंकित किया। A trader marked the price of an article one is to two by five times the purchase price. Purchase price या कॉस्ट प्राइस एक बात है। अगर कॉस्ट प्राइस सौ है तो सौ का एक सही दो बटे पांच गुना है, सात बटे पांच गुना कितना होता है, एक सौ चालीस। अगर कॉस्ट प्राइस सौ है तो मार्क प्राइस कितना है, एक सौ चालीस। जब बेचने की बारी आती है तो अंकित मूल्य के सत्रह बटे बीस पर बेचा, अंकित मूल्य एक सौ चालीस, एक सौ चालीस के सत्रह बटे बीस पर बेचा, जो कि कितना होता है, बीस सत्ते एक सौ चालीस, एक सौ उन्नीस पे बेचा, एक सौ उन्नीस में। एक सौ चालीस का सत्रह बटे बीस निकालिए, एक सौ उन्नीस में बेचा। आप खुद देखो, सौ रुपए का सामान अगर आपने एक सौ उन्नीस में बेचा है तो आपको उन्नीस परसेंट का फायदा हुआ। सौ का सामान उन्नीस में बेचा तो उन्नीस रुपए जो एक्स्ट्रा है सौ रुपए पर, वही आपका फायदा है। सौ में जो भी आंसर आता है वो डायरेक्ट PERCENTAGE में ही आता है। ये बताइए विच वन इज बेटर, कौन सा DISCOUNT बेटर है, दस परसेंट बीस परसेंट की लगातार छूट, बीस परसेंट दस परसेंट की लगातार छूट, कौन सा DISCOUNT बेटर है? rrb जूनियर इंजीनियर का सवाल है, बनाओ। भाई साहब ये तो खेल हो गया आपके साथ। छूट पे अगर छूट दी जाए, अगर छूट पे छूट दी जाए मेरे प्यारे भाई, तो कुल कितनी छूट होगी, कुल कितनी छूट होगी? सक्सेसिव DISCOUNT, सक्सेसिव DISCOUNT, यहां पे मैंने कॉन्सेप्ट भी समझाया होगा सक्सेसिव DISCOUNT का। ये देखिए, ये पीडीएफ काफी पुरानी है, ठीक है, नई पीडीएफ अभी आई नहीं है हमारी टीम की तरफ से, तो थोड़ी पुरानी पीडीएफ है।
देखो, अगर किसी वस्तु पर x परसेंट और y परसेंट की दो लगातार छूट दी जाए, अगर किसी वस्तु पर x परसेंट y परसेंट की दो लगातार छूट दी जाए तो उस वस्तु पर जो कुल छूट होगी वो x plus y minus X Y बटे सौ परसेंट होगी। अगर मैं वस्तु पर y परसेंट और x परसेंट की दो लगातार छूट दूँ, y और x परसेंट की, तो कुल छूट क्या होगी? Y plus x minus Y X बटे सौ परसेंट की होगी। क्या इन दोनों छूटों में कोई फर्क है? क्या इसमें और इसमें कोई फर्क है? नहीं। यानी कि अगर आप एक वस्तु पर, ध्यान सुनना, बहुत सारे बच्चों को लगेगा सर ये ज्यादा है वो ज्यादा है, अगर आप किसी वस्तु पर 10 परसेंट बीस परसेंट की लगातार छूट दो या 20 परसेंट दस परसेंट की लगातार छूट दो, DISCOUNT आगे पीछे कैसे भी करो, जो नेट DISCOUNT रहेगा वो सेम रहेगा मेरे दोस्तों, अलग-अलग नहीं होगा। ए ऑप्शन आंसर है। अच्छा, बहुत आसान सवाल है। चौदहवां सवाल, 10 परसेंट पंद्रह परसेंट बीस परसेंट की क्रमिक छूट के तुल्य एकल छूट बताओ। 10 15, अगर किसी वस्तु पर 10 परसेंट पंद्रह परसेंट बीस परसेंट की तीन लगातार छूट दी जाती हैं तो सिंगल छूट क्या होगी, ये आपको बताना है। सुनो मेरे भाई, देखो यहां पे मैंने कॉन्सेप्ट लिखा है, ध्यान से सुनना। जैसे अगर किसी वस्तु पर 10 परसेंट और 15 परसेंट की दो लगातार छूट दी जाती है तो नेट DISCOUNT क्या होगा? फॉर्मूला है x plus y minus X Y बटे सौ, दस प्लस पंद्रह माइनस दस गुणा पंद्रह बटे सौ, दस प्लस पंद्रह पच्चीस माइनस डेढ़ साढ़े तेईस परसेंट। लेकिन यह ध्यान रखिएगा, अगर किसी वस्तु पर x percent y percent z percent की तीन लगातार छूट दी जाती है, अगर किसी वस्तु पर x percent y percent z percent की तीन लगातार छूट दी जाती है तो उस वस्तु पर जो कुल छूट होगी वो ये होगी x plus y plus z minus, पहले तीनों को जोड़ो, पहले तीनों को जोड़ो, x plus y plus z तीनों को जोड़ो माइनस, फिर दो दो की गुणा करो, x की y में, y की z में, z x की, z की x में, फिर 100 से भाग दो प्लस, फिर तीनों की गुणा करो x y z और दस हजार से भाग दो, ये PERCENTAGE आएगा। समझ में आई बात? जैसे मैं एग्जाम्पल से दिखाता हूं कि भाई एक वस्तु पर पांच परसेंट, सात परसेंट, आठ परसेंट की तीन लगातार छूट दी, आपसे पूछा इस वस्तु पर कुल छूट के, ये जो सारे कॉन्सेप्ट आपको जो दिख रहे हैं ना सवाल के बिल्कुल एग्जैक्ट कॉन्सेप्ट, ये सारे कॉन्सेप्ट इस बुक का कमाल है। इसी तरीके से पहले कॉन्सेप्ट लिखा है फिर उस पर एग्जाम्पल लिखा है।
अगर बहुत ही किसी बच्चे का गणित कमजोर है, कुछ फॉर्मूला कॉन्सेप्ट थ्योरी तक नहीं पता कि mark price, selling price, discount, profit, क्या बवाल है ये सब, तो भैया इस बुक को पहले ऑनलाइन ऑर्डर करो फ्लिपकार्ट से, आपको सस्ती पड़ेगी बहुत, है ना, बहुत अच्छी क्वालिटी वाली बुक है, कंटेंट वाइज भी पेज वाइज भी, ठीक है, और देखने में बढ़िया लगती है, ऐसे कलरफुल टाइप की है दोस्त, ठीक है ना। ये तो पुरानी पीडीएफ है, ये अपडेटेड है बुक, अपडेट कर दी है भाई, अपडेटेड लिखा हुआ है ना। तो यहां आप देखो कितने सीक्वेंस में कॉन्सेप्ट समझाएं कि पांच सात आठ परसेंट की लगातार छूट के अनुरूप सिंगल छूट क्या होगी। तो पहले तीनों को जोड़ो, पांच प्लस सात प्लस आठ, पांच सात बारह आठ बीस माइनस, फिर दो दो की गुणा, पांच सत्ते पैंतीस, सात अट्टे छप्पन, आठ पंजे चालीस, पैंतीस प्लस छप्पन प्लस चालीस बटे सौ कितना हो जाएगा, एक सौ इकतीस बटे सौ, वन पॉइंट थ्री वन। ठीक है जी, आप बोलोगे हाँ जी सर कोई परेशानी नहीं है। फिर तीनों की गुणा, पांच सत्ते पैंतीस अट्ठे दो सौ अस्सी, दो सौ अस्सी बटे दस आर point zero two eight zero, ये आप ऐड कर लेंगे तो अट्ठारह पॉइंट सात एक आठ परसेंट ये आ जाएगा। क्लियर? यहां तक किसी बच्चे को कोई समस्या? आप बोलोगे नहीं सर कोई भी समस्या एक धेले की हमें इसमें नहीं है। ये हो गया कैलकुलेट। अगर ये सारे जुगाड़ में इस सवाल में लगा दूं कि दस परसेंट, पंद्रह परसेंट और बीस परसेंट की छूट के बराबर सिंगल छूट क्या होगी, तो भैया पहले तीनों को जोड़ो, दस पंद्रह पैंतीस और बीस पचपन, दस, दस, सॉरी, दस पंद्रह पच्चीस और बीस पैंतालीस, पैंतालीस हो गया, पैंतालीस माइनस, हालांकि आंसर पैंतालीस से तो कम ही आएगा, ये आंसर तो है नहीं, ठीक है, बीस पंद्रह पैंतीस दस, फिर दो दो की गुणा, दस गुणा पंद्रह डेढ़ सौ, पंद्रह गुणा बीस तीन सौ, बीस गुणा दस दो सौ, तो तीन सौ, दो सौ, पांच सौ और डेढ़ सौ साढ़े छह सौ, सब जोड़ लो दो दो की गुणा करके, डेढ़ सौ, तीन सौ, साढ़े चार सौ और दो सौ, साढ़े छह सौ। साढ़े छह सौ को आपको सौ से भाग देना है। जब आप साढ़े छह सौ को दिमाग में सौ से भाग दे लोगे तो साढ़े छह आ जाएगा, साढ़े छह प्लस फिर तीनों की गुणा कर लो, दस गुणा पंद्रह डेढ़ सौ गुणा बीस तीन हजार, तीन हजार को आपको दस हजार से भाग देना है तो point three zero zero percent ही आ जाएगा। तो पैंतालीस में से मेरे प्यारे भाई ये बताइएगा, जब मैं साढ़े छह घटाऊंगा तो साढ़े अड़तीस, पैंतालीस में से साढ़े छह घटाऊं साढ़े अड़तीस, साढ़े अड़तीस में पॉइंट थ्री जोड़ूंगा तो thirty eight point eight percent आएगा, अड़तीस पॉइंट आठ परसेंट की कुल छूट है। डी ऑप्शन आंसर है डी। ये आ गया, समझ में आया मेरे भाई? ये तो एक तरीका हो गया, मैं आपको एक और बता रहा हूं, ये तो आपने कर लिया, आप दो दो को कंबाइंड करके भी निकाल सकते हो। भाई अगर किसी आर्टिकल पे दस परसेंट, पंद्रह परसेंट और बीस परसेंट की कुल छूट, तीन लगातार छूट जाती तो नेट DISCOUNT कितना है? नेट DISCOUNT दस पंद्रह बीस का नेट DISCOUNT क्या है?
यही ना सवाल है। देखो DISCOUNT आगे पीछे कैसे भी कैलकुलेट कर लो, आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आंसर सेम आएगा। अब मैं कहूं कि 15-20 का सक्सेसिव निकाल के बताओ तो हर कोई निकाल लेगा फॉर्मूले से। जहां 10-15 किसी का भी निकालो, 10-15 का, 15-20 का, 20-10 का, आप किसी का भी निकाल लीजिए, आंसर सेम ही आएगा। मैं आपसे कहूं 15-20 का सक्सेसिव क्या होता है, तो 15 प्लस 20 माइनस 15 गुणा 20 बटा 100, यानी कि 35 35 में से 3 घटाएंगे 32%। 15% और 20% के लगातार छूट 32% के बराबर है, लेकिन ये 10% भी तो है। अब आप 10% और 32% का सक्सेसिव निकाल लीजिए फिर से, तो 10 और 32 का सक्सेसिव क्या आएगा जी, 10 प्लस 32 माइनस 10 गुणा 32 बटा 100, तो 32 10 42 में से 3.2 घटाएंगे, 32 10 42 में से 3.2 घटाएंगे तो 38.8% आ गया जी। खत्म खेल, यही तो आंसर है। आगे आओ, सवाल है मेरे दोस्तों आपके सामने 15। एक वस्तु के प्राइस में 20% की वृद्धि की जाती है, फिर 5% की दो लगातार छूट दी जाती हैं। इस स्थिति में विक्रय मूल्य क्रय मूल्य से कितना अधिक होगा? विक्रय मूल्य क्रय मूल्य से कितना अधिक होगा, यानी कि प्रॉफिट PERCENTAGE पूछा है। ध्यान सुनिएगा मेरे भाई, एक वस्तु का प्राइस पहले आपने 20% बढ़ाया, फिर 20% बढ़ाने के बाद आपने उस पर 5% की छूट दी, फिर दोबारा 5% की छूट दी, यानी कि दो बार छूट दी है। पहले प्राइस 20% बढ़ाया, फिर 5% घटाया, फिर 5% घटाया। क्लियर है? तो मेरे भाई हम आपसे जानना चाहते हैं कि सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस से कितना अधिक होगा, यानी कि वस्तु पर होने वाला प्रॉफिट क्या होगा। तो इन तीनों का सक्सेसिव ही, सक्सेसिव आप फॉर्मूला से भी कर सकते हो, RATIO से भी कर सकते हो। इन तीनों का सक्सेसिव ही प्रॉफिट PERCENTAGE होगा, इन तीनों का सक्सेसिव ही प्रॉफिट PERCENTAGE होगा। ठीक है बच्चे, यहां पे पूरे एग्जांपल से मैंने समझाया है कि अगर कॉस्ट प्राइस पे पहले आपने वस्तु का कॉस्ट प्राइस से मार्क प्राइस 50% ज्यादा है, फिर मार्क प्राइस पे 10% छूट दी, फिर 20% छूट दी, ठीक है ना, तो प्रॉफिट कितना आया, 8% का आया, यानी कि सक्सेसिव किया गया 50 माइनस 10 माइनस 20 का सक्सेसिव आएगा। फॉर्मूला से भी निकाल सकते हैं, 100 मान के भी निकाल सकते हैं, RATIO से भी निकाल सकते हैं, 8% प्रॉफिट के बराबर होगा। जैसे मैं आपको यहां पर RATIO से बताता हूं, अगर आपने किसी वस्तु का प्राइस 20% बढ़ाया 1/5, फिर आपने 5% छूट दी है 1/20, फिर से आपने 5% छूट दी 1/20, तो 20% प्राइस बढ़ाने का मतलब है 1/5, 5 रुपए की वस्तु 6 की हो जाएगी मल्टीप्लाई। फिर आपने 5% छूट दी 1/20, यानी कि 20 रुपए की वस्तु 19 की हो जाएगी।
फिर आपने मेरे दोस्तों पांच परसेंट छूट दी, एक बटा बीस, तो बीस की वस्तु उन्नीस की हो जाएगी। आप इन तीनों की सीधी सीधी गुणा कर दीजिए, सीधी सीधी, ये दो तिया छह और दो से दस, तो आ जाएगा बीस पंजे सौ दुसाम हजार, और उन्नीस गुणा उन्नीस तीन सौ इकसठ का तीन गुना आ जाएगा मेरे प्यारे भाई एक हजार तिरासी, वन जीरो एट थ्री। बोलो आप बोलोगे हाँ सर, यानी कि हजार का सामान एक हजार तिरासी में बिका, या दस से भाग दे दो, सौ का सामान एक सौ आठ पॉइंट तीन में बिका। देखो नीचे जो होता है ना मेरे प्यारे भाई, नीचे जो आएगा, अगर आप मार्कअप और DISCOUNT की तीनों की सीधी सीधी गुणा कर दोगे तो नीचे हमेशा कॉस्ट प्राइस आएगा, इनिशियल वैल्यू, और ऊपर हमेशा फाइनल वैल्यू सेलिंग प्राइस आएगा। ये सीपी से एसपी का RATIO आ गया। सौ में जो भी आंसर आता है डायरेक्ट PERCENTAGE में आता है, ऊपर नीचे अगर दस से भाग देंगे तो मैं कह सकता हूं सौ रुपए की वस्तु एक सौ आठ पॉइंट तीन में बिकी तो आठ पॉइंट तीन परसेंट का आपको फायदा हुआ। अगर एक हजार का सामान एक हजार तिरासी में बिकेगा तो एट पॉइंट थ्री परसेंट का आपको प्रॉफिट है। और डी ऑप्शन इस सवाल का आंसर है। और गजब का सवाल मेरे दोस्तों ये है जो railway में पूछा गया है। आगे चलेंगे, सवाल है स्टूडेंट आपके सामने यहां पर सोलह। बताइए, एक दुकानदार के पास तीन बढ़िया स्कीम है, तीस परसेंट पैंतीस परसेंट की दो लगातार छूट, छह खरीदे चार मुफ्त पाए, पांच खरीदे छह मुफ्त पाए। बाप रे बाप, ग्राहक के लिए कौन सा सबसे बेस्ट है, कस्टमर के लिए कौन सा प्लान सबसे बेस्ट है? भाई कस्टमर तो मेरे जैसा होता है गरीब, और कस्टमर हमेशा ये चाहेगा कि मेरा जो दुकानदार है मुझे ज्यादा से ज्यादा DISCOUNT दे, मुझे सस्ते से सस्ते में सामान दे, कस्टमर तो यही चाहेगा, है कि नहीं? तो यानी कि केवल सवाल का मतलब यह है कि कौन सा DISCOUNT इन तीनों स्कीम में सबसे ज्यादा है। तो भाई तीस परसेंट पैंतीस परसेंट की लगातार छूट क्या आएगी? तीस प्लस पैंतीस माइनस तीस गुणा पैंतीस बटा सौ। अब तीस प्लस पैंतीस तो पैंसठ हो गया। अब पैंसठ में से आप घटा देंगे साढ़े दस तो कितना आ जाएगा? चौवन पॉइंट पांच, चौवन पॉइंट पांच परसेंट आ जाएगा। क्लियर है? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, यहां तक हमें कोई भी परेशानी नहीं है। छह खरीदे चार फ्री पाए, बाईस सिक्स गेट फोर फ्री, तो टोटल कितना दिया? छह चार दस, और दस में से फ्री कितना? चार। टोटल दस सामान दिए, दस में से चार फ्री, ये हो गया चालीस परसेंट DISCOUNT, फोर्टी परसेंट।
पांच खरीदे छह मुफ्त पाए, तो टोटल कितना DISCOUNT, टोटल कितनी वस्तु दी, पांच और छह ग्यारह, ग्यारह में से फ्री कितनी है, छह। अब आप मुझे बताओ एक बटे ग्यारह जो होता है, एक बटे ग्यारह होता है nine point zero nine percent, तो छह बटे ग्यारह कितना होगा, छह गुना, यानी कि चौवन दशमलव पांच चार परसेंट, चौवन पॉइंट पांच चार परसेंट आएगा। आएगा कि नहीं आएगा? आप बोलोगे हाँ सर। तो कौन सा DISCOUNT सबसे बेस्ट है भाई? ये तो सबसे ही कम आ गया, ये है साढ़े चौवन परसेंट और यह है चौवन दशमलव पांच चार percent, fifty four point five four percent. तो साढ़े चौवन से ज्यादा है ना fifty four point five four. तो आपने ग्राहक को टोटल पांच छह ग्यारह वस्तु दी, ग्यारह में से छह फ्री है, तो छह बटे ग्यारह DISCOUNT आ गया ना, नीचे टोटल लगते हैं ऊपर फ्री वस्तु, तो साढ़े चौवन से ज्यादा साढ़े चौवन पॉइंट पांच चार परसेंट है। तो तीसरा जो DISCOUNT है, थर्ड जो DISCOUNT है मेरे प्यारे भाई, वो कस्टमर के लिए सबसे बेस्ट है और यही सवाल का आंसर होगा। सोलवा बहुत प्यारा सवाल है, मजा आया होगा आपको करके। जी rrb ग्रुप डी के पेपर का सवाल है कि एक वस्तु की बिक्री पर पंद्रह परसेंट और एक्स परसेंट की दो लगातार छूट साढ़े तेईस परसेंट की सिंगल छूट के बराबर है, एक्स का मान ज्ञात कीजिए। देखो ये ऑप्शन सी हो जाएगा कि पंद्रह और दस का सक्सेसिव साढ़े तेईस परसेंट छूट के बराबर है, तो ये आंसर आ गया। अगर आप करना चाहते हैं तो मैं आपको कौन से बता चुका हूं कि पंद्रह परसेंट और एक्स परसेंट की दो लगातार छूट किसके बराबर होंगी बच्चों, पंद्रह प्लस एक्स माइनस पंद्रह गुणा एक्स बटे सौ। ठीक है जी। अगर सवाल का डाटा बहुत आसान है तो आप फॉर्मूला लगा सकते हैं, अगर आपको लगे कि डाटा मुश्किल है तो आप RATIO से कर लेंगे, सिंपल सी बात हो जाएगी मेरे भाई। और आप ये जानते हैं कि पंद्रह तो उधर चला जाएगा, सौ एक्स में से पंद्रह एक्स घटाएंगे तो ये पिचासी एक्स बटे सौ हो गया, और बराबर साढ़े तेईस में से पंद्रह घटाएंगे तो साढ़े आठ। अब मेरे दोस्तों ये इससे दस बार कट गया और दस से सौ कट गया, तो एक्स का मान यहां से टेन आ गया सॉल्व करने पर, और इसमें कुछ भी नहीं था, ये सबसे इजीएस्ट सवाल था, डी ऑप्शन। आगे आ जाएं, ये देखिए एक वस्तु का एमआरपी बहत्तर सौ रुपए है, इस पर नौ परसेंट और पंद्रह परसेंट की दो लगातार छूट दी जाती है, उस वस्तु का सेलिंग प्राइस ज्ञात कीजिए। भाई अंकित मूल्य पर अगर आप छूट दोगे, छूट देने के बाद ग्राहक को बेचोगे तो क्या आ जाएगा, वो सेलिंग प्राइस आ जाएगा, विक्रय मूल्य। सवाल में यही बोला है कि भाई एक वस्तु का एमआरपी सेवेंटी टू हंड्रेड, बहत्तर सौ रुपए, अब इस पर दो छूट दी जाती है, एक छूट दी जाती है नौ परसेंट की, दूसरी छूट दी जाती है आपकी पंद्रह परसेंट की, फिर सेलिंग प्राइस क्या होगा।
सेलिंग प्राइस आपसे पूछा है, मार्क प्राइस बहत्तर सौ रुपए। हर चीज अपने आप में सौ परसेंट होती है। अगर आप सौ परसेंट पे बच्चे नौ परसेंट की छूट दे दोगे तो कीमत कितनी रह जाएगी? सौ परसेंट में से नौ परसेंट घटाओ इक्यानवे परसेंट, सौ परसेंट में से नौ घटे इक्यानवे परसेंट, और इक्यानवे परसेंट का मतलब इक्यानवे बटे सौ। तो अगर आप नौ परसेंट छूट दोगे तो नौ परसेंट छूट देने के बाद वस्तु की कीमत ये रह जाएगी। फिर आप इस पे पंद्रह परसेंट DISCOUNT और देते हो, सौ परसेंट पे पंद्रह परसेंट DISCOUNT और दोगे तो कीमत कितनी रह जाएगी? पिचासी परसेंट। पिचासी परसेंट का मतलब पिचासी बटे सौ। क्या आप ये कर नहीं सकते? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। और यही वो कैलकुलेशन है जो मुझे करनी है, ठीक है जी। या तो मैं पूरी कैलकुलेशन करूं कि दो जीरो से यहां दो जीरो कट जाएगा, ठीक है जी, और ये वैसे भी आपका पांच से कट रहा है, सत्रह बटे बीस आ गया, पिचासी बटे सौ पांच से कट जाएगा ना, सत्रह बटे बीस, और बीस से मेरे दोस्तों बहत्तर जो है आपका थ्री पॉइंट सिक्स बार कट जाएगा, छत्तीस दूनी बहत्तर, यानी कि आंसर में दशमलव जरूर आएगा। तो ये तीनों तो आंसर बचे नहीं, आंसर बचा डेसिमल वाला ए ऑप्शन, क्योंकि बीस से मैंने बहत्तर काटा तो छत्तीस दूनी बहत्तर होता है, बहत्तर को बीस से भाग देंगे थ्री पॉइंट सिक्स, और दशमलव आ रहा है यहां पे, दशमलव के बाद एक अंक है तो ये आएगा। और देखो इकाई का अंक भी मैच कर लो, छह एकम छह, छह सत्ते बयालीस, यानी कि एंड में दो आएगा, दशमलव के बाद ये वाला आंसर हो गया। तो हमें कभी भी ऐसे सवाल में पूरी कैलकुलेशन या पूरी गुणा की जरूरत नहीं पड़ती। अगर हमारे पास ऑप्शन है तो मैं ऑप्शन से ही कैलकुलेशन करूंगा। आ जाइए सवाल देखिए ग्रुप डी के पेपर का, एक बिल पर बत्तीस परसेंट की छूट और बीस परसेंट की दो लगातार छूट पर सेलिंग प्राइस के बीच का अंतर पच्चीस रुपए है। बिल की वास्तविक राशि क्या है? आप ये समझो कि आप मार्केट में गए, मार्केट में दो दुकान है, एक दुकान कहती है कि भाई साहब आप जो बिल बनेगा, जो भी बिल बनेगा उस पर मैं आपको बत्तीस परसेंट की छूट दूंगा। आप दूसरी दुकान में घुसे, दूसरी दुकान से भी आपने सेम का सामान खरीदा, दूसरी दुकान वाला कहता है भाई, भाई साहब आपको मैं बीस परसेंट और बीस परसेंट की दो लगातार छूट दूंगा। तो बीस परसेंट, बीस परसेंट की दो लगातार छूट का मतलब टोटल कितनी छूट हो गई है? तो आप कहोगे सर फॉर्मूला हम जानते हैं, x plus y minus x y बटे सौ, बीस प्लस बीस माइनस बीस गुणा बीस बटे सौ। तो ये हो गया मेरे प्यारे भाइयों चालीस और चालीस माइनस चार छत्तीस परसेंट, छत्तीस परसेंट, यानी कि एक दुकानदार आपको बत्तीस परसेंट DISCOUNT दे रहा है, दूसरा दुकानदार आपको छत्तीस परसेंट DISCOUNT दे रहा है, तो दोनों के DISCOUNT में कितने का अंतर है? चार परसेंट का। और सवाल में बोला है कि भैया बत्तीस परसेंट और बीस परसेंट की दो लगातार छूट पर जो सेलिंग प्राइस का अंतर है पच्चीस रुपए, तो यही पच्चीस रुपए के बराबर होना चाहिए। जितना DISCOUNT में डिफरेंस आएगा उतना ही सेलिंग प्राइस में डिफरेंस आएगा। एक बात बताओ, एक दुकान वाला आपको पांच रुपए की छूट दे रहा है, एक दुकानदार वाला आपको आठ रुपए की छूट दे रहा है, दोनों के DISCOUNT में तीन रुपए का फर्क है। तो आप दुकानदारों से जो सामान खरीदोगे, जो आप पेमेंट करोगे, उस पेमेंट में भी तीन रुपए का ही फर्क आएगा। तो जब भी आपको सेलिंग प्राइस का डिफरेंस दिया जाए ना, तो आप DISCOUNT का डिफरेंस निकालिए, क्योंकि जितना DISCOUNT में, जितना छूट में अंतर आएगा उतना ही आप पेमेंट में अंतर आएगा, उतना ही सेलिंग प्राइस का डिफरेंस आएगा। यानी कि चार परसेंट की वैल्यू ही पच्चीस रुपए के बराबर है। जो बिल अमाउंट है, जो बिल की राशि है, उसका चार परसेंट पच्चीस रुपए। आपसे पूछा बिल, आप बिल की वैल्यू क्या है, कितने का एक्चुअल बिल बना है, तो चार परसेंट की वैल्यू पच्चीस रुपए, सौ परसेंट की वैल्यू अगर आपको निकालनी है तो पच्चीस से गुणा करनी पड़ेगी। पच्चीस चौका सौ परसेंट की वैल्यू पच्चीस से गुणा, पच्चीस पच्चीस से हम छह सौ पच्चीस रुपए। तो बिल का अमाउंट भाई साहब छह सौ पच्चीस रुपए का है और ये आंसर है डी। आगे आ जाएं, ये बताइए सवाल नंबर बीस। एक दुकानदार एक वस्तु पर एक्स रुपए मूल्य अंकित करता है, फिर बीस परसेंट की छूट देता है, फिर छूट दिए गए मूल्य पर साढ़े बारह परसेंट वेट बैट लगाता है, वेट टैक्स लगाता है और उसके बाद चार सौ बत्तीस रुपए में बेचता है। एक्स का मान ज्ञात कीजिए। भाई ये सक्सेसिव वाला सवाल है, इसमें कुछ भी नहीं है। आप ये समझो कि जैसे एक वस्तु का एमआरपी या अंकित मूल्य एक्स रुपए है, एक्स रुपए, सवाल में नाम दे दिया एमआरपी एक्स रुपए। अब इस पर बीस परसेंट छूट दी जाती है, बीस परसेंट। तो देखो बीस परसेंट छूट देने के बाद जो आएगा इसको हम कहते हैं डिस्काउंटेड प्राइस। DISCOUNT देने के बाद जो प्राइस आता है उसे हम डिस्काउंटेड प्राइस, हिंदी में रियायती मूल्य कहते हैं। अब बीस परसेंट छूट देने के बाद जो वैल्यू आती है, जो छूट दिया गया मूल्य है, इस पर साढ़े बारह परसेंट आप अपने ग्राहक से वैट लेते हो, यानी कि साढ़े बारह परसेंट एक्स्ट्रा टैक्स लेते हो, और उसके बाद आप इस वस्तु को चार सौ बत्तीस रुपए में फाइनली बेचते हो। कितने रुपए में बेचते हो बेटा? चार सौ बत्तीस रुपए में आप बेचते हो। एक्स का मान क्या है? जब भी ऐसा सवाल आए कि पहले इतने परसेंट कम किया गया है, फिर बढ़ाया, फिर कम किया, कुछ भी हो, तो ये हमेशा सक्सेसिव का सवाल है और आप RATIO से बड़ी आसानी से कर सकते हो। आपको यहां पर फाइनल वैल्यू दिया गया है और आपसे इनिशियल वैल्यू पूछा है, कुछ नहीं करना, ये तो मैंने आपको समझाने के लिए लिखा है। पहले आपने बीस परसेंट DISCOUNT दिया एक बटे पांच, फिर साढ़े बारह परसेंट आपने टैक्स लगाया यानी कि एक बटे आठ।
बीस परसेंट DISCOUNT का मतलब एक बटे पांच, तो पांच रुपए की वस्तु चार में। फिर आपने साढ़े बारह परसेंट DISCOUNT दिया एक बटे आठ, यानी कि आठ की वस्तु मेरे दोस्तों सात में। आप इन दोनों RATIO बना लो भाई, सॉरी आठ की वस्तु नौ में हो जाएगी ना, आठ पे एक आप टैक्स लोगे ग्राहक से तो नौ हो जाएगा, आठ प्लस एक नौ। इनकी सीधी सीधी गुणा कर दो, चार से आठ दो बार कट जाएगा, यानी कि मेरे प्यारे भाई आ जाएगा नौ बटा दस, नौ बटा दस आ गया। ये हमेशा इनिशियल वैल्यू और फाइनल वैल्यू का RATIO आता है। इनिशियल वैल्यू यानी कि वस्तु का अंकित मूल्य एक्स, और फाइनल वैल्यू यानी कि सामान को बेचा कितने में गया, चार सौ बत्तीस में हमेशा, ठीक है। ये नीचे हमेशा प्रारंभिक वैल्यू, ऊपर अंतिम वैल्यू। सवाल में नौ की वैल्यू चार सौ बत्तीस रुपए आपको दी है बच्चों, कितने है भाई? तो आप कहोगे सर नौ चौक छत्तीस, सात नौ अट्टे बहत्तर, अड़तालीस गुना, फोर्टी एट गुना, तो दस की वैल्यू भी अड़तालीस गुना होगी चार सौ अस्सी रुपए। तो यानी कि वस्तु का जो अंकित मूल्य है वो चार सौ अस्सी रुपए है। तो देखो इस सवाल का सॉल्यूशन मात्र यही है, बाकी सब चीज मैं आपको समझाने के लिए लिखा हूं। ये इस सवाल का सॉल्यूशन है और ये देखो ये इसका बेसिक है जो आपको समझ में आ गया होगा, लेकिन ये पेपर में आपको लिखना नहीं है। पेपर में तो केवल आपको अगर ये क्वेश्चन आएगा एग्जाम में तो इतना ही करना है, मात्र इतना ही करना है आपको। और ये जो मेथड है कि भाई कहां आपको RATIO लगाना है और कहां आपको फॉर्मूला लगाना है, ये प्रैक्टिस से पता चलेगा। जितना ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज्यादा आप डाटा के साथ खेलना शुरू करोगे, ठीक है। और ये सारे ही तरीके जो है RATIO मेथड का इस्तेमाल करें RATIO और फॉर्मूला कब लगाएं, इस कॉन्सेप्ट किंग बुक में मैंने विस्तार से समझाएं। जैसे यहां आसान डाटा है तो फॉर्मूला से भी आसानी से हो जाएगा, RATIO से भी हो जाएगा, ठीक है। आ जाओ जी, ये देखो ये ntpc सीबीटी सेकंड लेवल का सवाल है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। चलिए, एक डीलर एक वस्तु को एमआरपी पर सोलह परसेंट DISCOUNT के बाद चार सौ तीन पॉइंट दो रुपए में बेचता है, ठीक है। यदि उसने कोई DISCOUNT नहीं दिया होता तो वस्तु के लागत मूल्य पर अट्ठाईस परसेंट का लाभ अर्जित करता। वस्तु का क्रय मूल्य क्या है? आपको सवाल पढ़ने से लगेगा ये नया क्वेश्चन है, कुछ अलग है, लेकिन भाई ये भी वही है जो पिछले सवाल में हुआ, ये भी सक्सेसिव ही है। आप दूसरी लाइन को ध्यान से पढ़े, सेकंड लाइन को बोला अगर कोई DISCOUNT ना दिया जाए, अगर कोई DISCOUNT ना दिया जाए तो वस्तु के लागत मूल्य पर अट्ठाईस परसेंट लाभ होता है। इसका मतलब क्या है, अगर आप सामान पे कोई DISCOUNT नहीं देते हो तो इसका मतलब सामान को आप अंकित मूल्य पर, मार्क प्राइस पर बेचते हो, अंकित मूल्य पर। और स-, सामान को अंकित मूल्य पर बेचने से, सामान को एमआरपी पर बेचने से अट्ठाईस परसेंट लाभ होता है। इसका मतलब है कि सामान का जो मार्क प्राइस है, वस्तु का जो अंकित मूल्य है, वो क्रय मूल्य से, कॉस्ट प्राइस से अट्ठाईस परसेंट ज्यादा है।
समझ में आया भाई? अगर आप कोई छूट नहीं देते तो सामान को अंकित मूल्य पर बेचोगे, और अंकित मूल्य पर बेचने से 28% लाभ होता है। वो कब होगा? जब वस्तु का अंकित मूल्य क्रय मूल्य से 28% बढ़ाकर रखा जाएगा, यानी कि अंकित मूल्य क्रय मूल्य से 28% ज्यादा है। अब पहली लाइन पे आओ कि एक डीलर एमआरपी पर 16% DISCOUNT के बाद 403.2 में बेचता है। मार्क प्राइस पे अगर आप 16% DISCOUNT दोगे तो एक डीलर सामान को 403.2 रुपए में बेचता है। तो आपसे पूछा वस्तु का कॉस्ट प्राइस क्या है। क्या आपको यह नहीं पता चल गया बिल्कुल इसी सवाल में कि आपको यहां पर फाइनल वैल्यू दी है और आपसे इनिशियल वैल्यू पूछी है, कॉस्ट प्राइस क्रय मूल्य नहीं निकाल सकते। यहां भी वही आपका RATIO मेथड लग जाएगा। देखिए आप में से हर कोई जानता है कि 28% या सॉरी 4% एक बटे पच्चीस होता है, तो 28% क्या है? सात गुना सात बटे पच्चीस। सोलह परसेंट क्या है? चार परसेंट का चार गुना यानी कि चार बटे पच्चीस मेरे प्यारे भाई, ठीक है ना। अगर हम बढ़ाते हैं तो प्लस और घटाते हैं तो minus. Mark price cost price से 28% ज्यादा है सात बटे पच्चीस, यानी कि 25 सीपी है तो मार्क प्राइस कितना है? 25 से 7 ज्यादा है 32। फिर आपने 16% DISCOUNT दिया चार बटे पच्चीस, चार बटे पच्चीस मतलब 25 का सामान 21 में, ये आगे बेटा। अब देखो यहां से कुछ कटने वाला तो है नहीं, कुछ कटने वाला तो है नहीं, तो नीचे जो है मेरे प्यारे भाई वो क्या है? इनिशियल वैल्यू, और ऊपर जो आपके सामने लिखा है वो है आपकी फाइनल वैल्यू। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में आया है। और फाइनली सामान को बेचा कितने में है? 403.2 रुपए में। तो ये 403.2 रुपए हो गया आपका फाइनल सेलिंग प्राइस। अब आप बस इसको थोड़ी सी काटा कूटी कट लो कि कर लो कि कैसे कट रहा है, ठीक है जी। नीचे जो आपका इनिशियल प्रारंभिक मान कॉस्ट प्राइस आ गया, 21 से काट लेते हैं, 21 से कम 21 बच जाएगा 19, फिर 21 निम्मा एक सौ नवासी, चार इक्कीस दूनी बयालीस, उन्नीस पॉइंट दो हो गया, और बत्तीस छह का एक सौ बानवे बिल्कुल ठीक है, पॉइंट छह बार कट गया। तो 25 25 से आ गया जी 625, और 625 का पॉइंट छह गुना कितना आएगा भैया? देखो 600 की पॉइंट छह में गुणा करेंगे 360, 25 का पॉइंट छह गुना 15, 360 में 15 जोड़ेंगे 375 रुपए। तो ये सवाल तो एकदम आसान हो गया, सी ऑप्शन 375 रुपए आ गया। समझ गए होंगे क्या हैं? पूरी दुनिया में आप कहीं भी चले जाओ, इससे जल्दी आप इस सवाल का सॉल्यूशन नहीं कर सकते। देखो ऐसा नहीं कि आपको पेपर में इतना लिखना पड़ेगा, ये चीज मैंने आपको समझाने के लिए लिख-, अ, करी जिससे कि आप इस कैलकुलेशन को समझ पाओ। एक्चुअल में इस सवाल का सॉल्यूशन मात्र इतना सा है, और ये तो सीबीटी सेकंड लेवल का सवाल है।
नॉर्मली किताबों में जब आप इसका सॉल्यूशन देखोगे या यूट्यूब पे कहीं और देखोगे तो तीन चार स्टेप में इस सवाल का आंसर निकालते हैं लोग, लेकिन मैंने आपको एक ही स्टेप में करना सिखाया। अगर मैं सवाल को एक लेवल आगे भी बढ़ा दूं ग्रुप डी का, इसको भी मैं आपको एक स्टेप में करना सिखा सकता हूं। देखो जरा, एक दुकानदार एक वस्तु के एमआरपी पर 20% 15% की दो लगातार छूट देकर पांच सौ इकहत्तर पॉइंट दो रुपए में बेचता है। अगर कोई छूट नहीं दी होती तो 12% का लाभ होता, वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। अगर कोई DISCOUNT ना दिया जाए, नो DISCOUNT इज गिवन। ये लाइन इतनी खतरनाक है, है भाई, बच्चों को इसका मीनिंग ही नहीं पता कि इसका मीनिंग क्या है। नो DISCOUNT इज गिवन। ये सारे के सारे कॉन्सेप्ट जो हैं ये एग्जाम्पल के साथ यहां पे लिखे हुए हैं। ये जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं ना, जैसे ये MATHS CONCEPT King वाली बुक है, अगर यहां पे मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट समझाया है ये वाला, फिर उसके नीचे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया है। अगर किसी बच्चे को बिल्कुल थ्योरी नहीं पता, मार्कअप क्या होता है, DISCOUNT क्या होता है, सीपी क्या होता है, एमपी क्या होता है, एसपी क्या होता है, वाकई में ऐसे बच्चे हैं जिनकी सरकारी नौकरी लेने की तो इच्छा है, लेकिन वो ये भी नहीं जानते कि DISCOUNT कैसे दिया जाता है, कैसे DISCOUNT की कैलकुलेशन होती है। तो पहले आपको यहां से सारे कॉन्सेप्ट पढ़ने हैं, फिर उसके बाद उस पर एक एक एग्जाम्पल सीखना है, फिर जाके मेरे दोस्तों आपको ये सवाल प्रैक्टिस करने हैं। अब जैसे इस सवाल को आप सोचो खुद से कि कैसे करेंगे, और एक, एक ही स्टेप में करना है, तीन चार स्टेप में आपको नहीं लिखना है। सवाल लिखा है अगर कोई DISCOUNT ना दिया जाए तो 12% का लाभ होगा। अगर किसी सामान पे कोई DISCOUNT नहीं दोगे, यानी कि एक दाम की दुकान में आप चले गए, होता ना साड़ी की एक दाम की दुकान है, खरीदना तो इतने में खरीदो वरना घर को जाओ अपने, यानी कि आप सामान को अंकित मूल्य पर बेचते हो और अंकित मूल्य पर बेचने से 12% लाभ होता है। इसका मतलब सामान का जो मार्क प्राइस है वो कॉस्ट प्राइस से 12% बढ़ाकर रखा गया है, अंकित मूल्य क्रय मूल्य से 12% बढ़ाकर रखा गया है। फिर इस मार्क प्राइस पर दो DISCOUNT दिए जाते हैं लगातार, एक 20% की छूट दी जाती है, फिर 20% DISCOUNT देने के बाद जो वैल्यू आती है उस पर फिर आपको 15% की छूट दी जाती है, और फाइनली सामान को पांच सौ इकहत्तर पॉइंट दो रुपए में बेचा जाता है, five seventy one point two rupees में बेचा जाता है। तो आपसे पूछा है सामान का क्रय मूल्य क्या होगा, यानी कि आपको यहां पर फाइनल वैल्यू दी है और आपसे इनिशियल कॉस्ट प्राइस पूछा है। तो क्या RATIO का सवाल नहीं हो गया?
बस आपने मार्क प्राइस कॉस्ट प्राइस से बारह परसेंट ज्यादा बढ़ाया, चार परसेंट होता है एक बटे पच्चीस, तो बारह परसेंट तीन गुना तीन बटे पच्चीस। देखो ये तो आपको पता होनी चाहिए, जल्दी कैलकुलेशन करना है। बीस परसेंट एक बटे पांच, पांच परसेंट एक बटे बीस होता है, तो पांच परसेंट का तीन गुना पंद्रह परसेंट तीन बटा बीस हो जाएगा। बढ़ाते हैं तो प्लस, DISCOUNT का मतलब होता है वस्तु के अंकित मूल्य को कम करना, इसलिए ऑटोमेटिकली हम DISCOUNT के साथ माइनस का साइन लगा रहे हैं। तो बारह परसेंट अंकित मूल्य ज्यादा क्रय मूल्य से तीन बटे पच्चीस, यानी कि क्रय मूल्य अगर पच्चीस है तो पच्चीस से तीन ज्यादा है, अट्ठाईस आपका मार्क प्राइस है। फिर आपने बीस परसेंट छूट दी एक बटे पांच, यानी कि पांच का सामान चार में हो गया, पांच में से घटा दीजिए। फिर आपने पंद्रह परसेंट छूट दी तीन बटे बीस, बीस पे तीन की छूट है तो बीस में से तीन घटा दीजिए सत्रह, सीधी सीधी गुणा। अगर कुछ कटता है तो काट लो, नहीं है तो छोड़ दो। देखो मेरे दोस्तों यहां चार से बीस आपका कट जाएगा जी पांच बार, ये आ जाएगा, आप बोलोगे हाँ जी सर। तो नीचे तो हो गया पच्चीस, पच्चीस से हम छह सौ पच्चीस और ऊपर हो गया जी अट्ठाईस गुणा सत्रह। मैं बेवजह की गुणा क्यों करूंगा, बोलो हाँ कि ना। ये हमेशा ही जो RATIO बन के आया है, RATIO, ये RATIO, ये RATIO का मतलब ये नहीं होता कि ये लिखा हुआ केवल ये RATIO है, अरे ये नीचे ऊपर नीचे लिखा हुआ आंसर ये भी तो RATIO ये मेरे दोस्त। जो नीचे होगा वो हमेशा इनिशियल वैल्यू होती है, यानी कि कॉस्ट प्राइस, क्रय मूल्य। जो ऊपर लिखा हुआ है कैलकुलेशन के बाद वो हमेशा फाइनल वैल्यू होती है, यानी कि आखिर का सेलिंग प्राइस। कहने का मतलब यह है कि अगर आप बारह परसेंट एमआरपी बढ़ाओ, फिर बीस परसेंट छूट दो, फिर पंद्रह परसेंट छूट दो, तो अगर किसी वस्तु का कॉस्ट प्राइस छह सौ पच्चीस रुपए है, छह सौ पच्चीस, तो वो सामान अट्ठाईस गुणा सत्रह यूनिट में बिक जाएगा। ये मीनिंग है। आपको यहां पे सेलिंग प्राइस कितना दिया है, पांच सौ इकहत्तर पॉइंट दो रुपए के बराबर दिया है। आपसे कॉस्ट प्राइस क्रय मूल्य की वैल्यू पूछी है और यही वो छोटी सी एक स्टेप कैलकुलेशन है जो आपको करनी है। सत्रह से अगर काट लूं तो सत्रह तिया इक्यावन के बाद छह बच जाएगा, सत्रह तिया इक्यावन और फिर दस छत्तर छिक्का एक सौ दो, अट्ठाईस से कम अट्ठाईस, पांच अट्ठाईस दूनी छप्पन, वन पॉइंट टू गुना छह सौ पच्चीस का वन पॉइंट टू गुना करना है तो भैया छह सौ की वन पॉइंट टू में गुणा करेंगे सात सौ बीस, पच्चीस का वन पॉइंट टू गुना करेंगे तो तीस, ये आ जाएगा साढ़े सात सौ। साढ़े सात सौ रुपये इस सवाल का आंसर है सी ऑप्शन। गुणा नहीं कर पाए जल्दी से ना आप। <clears throat> देखो सत्रह का पहाड़ा अट्ठाईस का पहाड़ा तो याद होना चाहिए। अगर 625 की 1.2 में गुणा करनी है तो 625 को मैं दिमाग में ऐसे लिखता हूं 600 प्लस 25 ऐसे तोड़ के, और मुझे जैसे 1.2 में गुणा करनी है तो हर कोई जानता है बारह छिंग बहत्तर, तो 600 की 1.2 में गुणा 720, हर कोई जानता है 25 गुणा बारह तीन सौ, पच्चीस दुसाम ढाई सौ, पच्चीस गुणा बारह तीन सौ पचास और जोड़ देंगे। पच्चीस की बारह में गुणा करके तीन सौ आएगा तो पच्चीस की वन पॉइंट टू में गुणा करके तीस आएगा, और ऐड कर दो साढ़े सात सौ रुपए। ये माइंड कैलकुलेशन है जो आपको पेन पेपर पे नहीं दिमाग में करनी है। हमेशा गणित में चीजों को तोड़ तोड़ के, तोड़ तोड़ के देखिए, तोड़ तोड़ के, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट टाइप है मेरे भाई, और पेपर में आपको इसी तरीके से करना है अगर आपको जल्दी आंसर निकालना है सवालों का, ठीक है ना। मैंने आपको दोनों ही इस पे वैरायटी करवा दी, सक्सेसिव DISCOUNT वाले भी, सिंगल वाले भी। मुझे लगता है आप कर लोगे। अब अगला सवाल देखेंगे, तेईसवां सवाल, ये तो ntpc का लग रहा है, बताइए। अरे बाप रे। Home decor shop marked every item 30% higher than actual cost price. The owner offered 10% discount on mark price of each item. If a sofa set is sold for, यदि किसी सोफा सेट को तेईस हजार चार सौ रुपए में बेचा जाता है सोफा सेट को, तो आपसे पूछा कितना लाभ कमाया है उसने, कितना लाभ कमाया। सोचो मेरे भाई, आप सोचिए। आप कहोगे सर ये तो कुछ अलग है, ये भी सक्सेसिव है, ये भी RATIO से ही होगा, एक स्टेप में होगा। आप जैसे भी त्योहारों का सीजन आ रहा है, आप घर को सजाने वाली एक दुकान है, दुकान पे गए, लेकिन दुकान वाले ने क्या किया है, हर वस्तु पर लागत मूल्य से 30% अधिक अंकित किया गया है। दुकानदार वाले हर वस्तु का प्राइस टैग लगा के रखते हैं, तो हर वस्तु का जो प्राइस टैग है वो कॉस्ट प्राइस से 30% ज्यादा है। यानी कि अंकित मूल्य दुकानदार ने हर वस्तु के क्रय मूल्य से, दुकानदार पहले सामान खुद खरीद के लाएगा, फिर उसका प्राइस टैग 30% बढ़ाकर दुकान में अपनी रख देगा, फिर हर वस्तु के अंकित मूल्य पर 10% छूट देगा, हर वस्तु के अंकित मूल्य पर 10% की छूट देता है और 10% DISCOUNT देने के बाद सामान को बेच देता है। कितने में? तेईस हजार चार सौ रुपए में बेच देता है, तेईस हजार चार सौ रुपए में। आपसे पूछा प्रॉफिट क्या हुआ। देखो प्रॉफिट क्या होता है, कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का डिफरेंस ही तो प्रॉफिट होता है, सीपीएसपी का डिफरेंस। अगर मुझे सीपीएसपी का RATIO पता लग जाए तो सॉल्व हो जाएगा, और RATIO तो आ ही गया मेरे भाई। भाई 30% आपने जो है प्राइस बढ़ाया, 30% प्राइस बढ़ाने का मतलब 10 का सामान तेरह का हो गया, तेरह का। फिर आपने 10% की छूट दी एक बटे दस, यानी कि 10 का सामान कितने का हो गया बच्चे, 9 का हो गया, 9 का।
तीस परसेंट प्राइस बढ़ाने का मतलब तीन बटे दस, दस का सामान तेरह में, दस परसेंट DISCOUNT देने का मतलब एक बटे दस, दस का सामान नौ में। और जब आप इनकी सीधी गुणा कर रहे हो तो ये कितना आ रहा है, ये आ रहा है तेरह निम्न एक सौ सत्रह बटे सौ। ये क्या है बेटा, ये सीपी से एसपी का RATIO है, क्रय मूल्य से विक्रय मूल्य का अनुपात। यानी कि अगर किसी वस्तु का सीपी सौ है, आप इस तरीके से करोगे तो सेलिंग प्राइस एक सौ सत्रह हो जाएगा। सेलिंग प्राइस है कितना, तेईस हजार चार सौ रुपए। कितने गुना मेरे भाई, जल्दी से बता दो आज आप, दो सौ गुना, टू हंड्रेड टाइम्स आप बोलोगे हाँ जी सर। आप बताओ सौ के कॉस्ट प्राइस का सामान एक वस्तु जिसकी कीमत सौ है, क्रय मूल्य सौ है, सौ का सामान एक सौ सत्रह में बिका तो सत्रह का फायदा हो गया। सौ रुपए की वस्तु अगर एक सौ सत्रह में बिकी तो सत्रह रुपए एक्स्ट्रा में बिकी, तो वही तो आपका प्रॉफिट है, वही तो आपको लाभ है। यानी कि सत्रह यूनिट की वैल्यू आपसे पूछी है और सत्रह की वैल्यू क्या आएगी, सत्रह की भी दो सौ में गुणा करेंगे चौंतीस सौ रुपए, तो आपको चौंतीस सौ रुपए का फायदा हुआ मेरे भाई। और यही क्वेश्चन का आंसर है ए ऑप्शन। अगर मुझसे कॉस्ट प्राइस पूछता तो कॉस्ट प्राइस निकाल लेते, सौ की वैल्यू बीस हजार रुपए। ठीक है जी, ये भी आपको नहीं करना है पेपर में, केवल इतना आपको करना है, ये फॉर्मूले से भी हो जाएगा, उसकी कोई दिक्कत नहीं, फॉर्मूले से भी होगा। सवाल आ गया ये चौबीसवां, करो सवाल नंबर चौबीस। चौबीस कौन करेगा मेरे भाई? एक बिक्री के विज्ञापन पर दस परसेंट बीस परसेंट की दो लगातार छूट दी गई, नगद भुगतान पर पांच परसेंट की एक्स्ट्रा छूट दी जाती है। नगद भुगतान करके खरीदारी पर मिलने वाली कुल छूट ज्ञात कीजिए। देखिए ऐसा सवाल मैं आपको करा चुका हूं, हालांकि ये इतना ज्यादा पॉपुलर, इतना ज्यादा फेमस है कि इसको छोड़ा नहीं जा सकता। जितनी ज्यादा प्रैक्टिस कर लो उतना ही फायदा है। मैंने आपको कॉन्सेप्ट सिखाया है कि अगर किसी वस्तु के मार्क प्राइस पर एक्स परसेंट, वाई परसेंट और जेड परसेंट की तीन लगातार छूट दी जाती हैं तो कुल छूट जो होगी मेरे दोस्तों वो होगी X plus Y plus Z minus X Y plus Y Z plus Z X बटे सौ प्लस एक्स वाई जेड बटे टेन थाउजेंड PERCENTAGE. ये मैंने आपको सिखाया, बोलो हाँ कि ना। बिल्कुल इसी कॉन्सेप्ट पर यह सवाल है कि एक वस्तु पर पहले दस परसेंट छूट दी जाती है, फिर बीस परसेंट की, फिर अगर आप कैश में पेमेंट करोगे कैश में तो आपको पांच परसेंट की और छूट मिलती है, पांच परसेंट की। तो बोला कैश पेमेंट करके मिलने वाली कुल छूट ज्ञात कीजिए, तो आपको दस, बीस और पांच परसेंट का सक्सेस निकालना है। सॉल्व करो, मैं तो बिल्कुल नहीं बताने वाला, मुझसे उम्मीद मत करो। सॉल्व करो मेरे भाई और इसका आंसर मुझे कमेंट में करके बताना फॉर्मूले से कैसे करोगे।
मुझे इस सवाल का आंसर कमेंट करके बताना। हाँ जी मेरे भाई, आप इसको RATIO से भी कर सकते हो। चलो मैं इसका RATIO मेथड आपको बता देता हूं। बच्चों DISCOUNT किस पे दिया जाता है? मार्क प्राइस पर। और आपने वस्तु के मार्क प्राइस पर तीन लगातार छूट दी है, दस परसेंट की, फिर बीस परसेंट की, फिर पांच परसेंट की नगद, और फाइनली सामान को आपने बेचा है। तो DISCOUNT मतलब mark price minus selling price. तो आपसे पूछा कुल छूट ज्ञात कीजिए, तो एक तो तरीका फॉर्मूले वाला हो ही गया, आप जानते हैं, यहां तो डाटा आसान है। RATIO से अगर कैसे करेंगे तो भैया आपने पहली छूट दी दस परसेंट, दस परसेंट छूट का मतलब एक बटे दस, दस का समान नौ में। फिर आपने दूसरी छूट दी बीस परसेंट, एक बटे पांच, पांच का समान चार में। फिर आपने तीसरी छूट दी मेरे दोस्तों जैसे कि पांच परसेंट, एक बटे बीस, एक बटे बीस छूट का मतलब बीस पे एक की छूट है तो बीस का समान उन्नीस में। सीधी सीधी गुणा करेंगे तो चार से बीस आपका पांच बार कट जाएगा, तो आ जाएगा मेरे भाई पच्चीस दूसरा ढाई सौ और उन्नीस निम्मा एक सौ इकहत्तर। यानी कि अल्टीमेटली अगर आप इस तरीके से करोगे तो ढाई सौ के एमआरपी का सामान एक सौ इकहत्तर में बिकेगा। ढाई सौ के एमआरपी का सामान एक सौ इकहत्तर में बिकेगा तो छूट कितने मेरे दोस्तों है भाई सेवेंटी नाइन की, कितने पर? ढाई सौ पर। यही है ना बच्चे, आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही है, तो यही। और PERCENTAGE में कितना? इंटू हंड्रेड परसेंट। ये मार्क प्राइस से सेलिंग प्राइस का RATIO आ गया। अगर वस्तु का एमआरपी ढाई सौ, उस पर दस, बीस और पांच की तीन लगातार छूट दी जाए तो एक सौ इकहत्तर में बिकेगा। तो कितना हो गया मेरे प्यारे भाई, ये आ गया आपका वन फिफ्टी एट बटे पांच, यानी कि thirty one point six, thirty one point six percent का कुल DISCOUNT है, जो कि मेरा सी ऑप्शन है। ये RATIO मेथड हो गया। पानी करना है यार इसमें, आगे आ जाओ। सवाल नंबर है आपके सामने यहां पर पच्चीस, और ये क्वेश्चन ग्रुप डी के पेपर का पूछा हुआ भाई साहब, ग्रुप डी का। आ जाइए। एक वॉशिंग मशीन का लिस्ट प्राइस तेरह हजार दो सौ है। वॉशिंग मशीन का लिस्ट प्राइस आपको दिया है। देखो लिस्ट प्राइस ही मार्क प्राइस होता है। अब एक वॉशिंग मशीन का मार्क प्राइस तेरह हजार दो सौ रुपए है, इसे एक सेलर को पच्चीस परसेंट और पंद्रह परसेंट की दो लगातार छूट देकर बेचा जाता है। सेलर, अब ये जो खुदरा विक्रेता है, जो रिटेलर है, वो ग्राहक को नए सूची मूल्य पर पच्चीस परसेंट छूट देने के बाद अपने कॉस्ट प्राइस पर बीस परसेंट का लाभ कमाना चाहता है। उसे वॉशिंग मशीन का लिस्ट प्राइस क्या रखना चाहिए? ध्यान सुनेगा।
भाई मैं पहले समझा चुका हूं, जैसे एक वॉशिंग मशीन का लिस्ट प्राइस तेरह हजार दो सौ रुपए, तो वॉशिंग मशीन सबसे पहले रिटेलर खरीद के लाता है, फिर रिटेलर कस्टमर को बेचता है। अब वॉशिंग मशीन का लिस्ट प्राइस तेरह हजार दो सौ रुपए है, अब इसे रिटेलर ने खरीदा। अब यहां से रिटेलर को दो छूट मिली, एक रिटेलर को पंद्रह परसेंट की छूट मिली और पचपन, एक, सॉरी, एक पच्चीस परसेंट की छूट मिली, एक पंद्रह परसेंट की छूट मिली। तो मुझे बताओ वॉशिंग मशीन के लिए जो रिट-, अ, रिटेलर का जो कॉस्ट प्राइस होगा वो क्या होगा? क्या आप यहां से रिटेलर का क्रय मूल्य निकाल सकते हो? कैसे भाई? वॉशिंग मशीन का सूची मूल्य तेरह हजार दो सौ रुपए। अब यहां पे इस वॉशिंग मशीन को रिटेलर को बेचा गया, रिटेलर को दो DISCOUNT मिले, पहला पच्चीस परसेंट का, दूसरा पंद्रह परसेंट का। तो रिटेलर ने वॉशिंग मशीन कितने में खरीदी होगी? पच्चीस परसेंट DISCOUNT मतलब एक बटे चार, यानी कि तेरह हजार दो सौ गुणा चार का सामान मेरे दोस्तों तीन में हो गया। फिर इस प्राइस पर और पंद्रह परसेंट छूट मिली जो कि हो गया तीन बटे बीस, तीन बटे बीस मतलब मेरे भाई यहां से बीस का सामान आपका सत्रह का हो गया। तो सीधी सीधी आप यहां से गुणा कर दीजिए, ये मेरे दोस्तों जीरो तो कट ही गया, अब चार दूनी आठ से भी कट जाएगा, आठ एक कम आठ, और यहां पे बच जाएगा आपका पांच, तो आठ चौक अड़तालीस, फिर आठ पंजे चालीस, ये आ जाएगा क्या? नहीं, आठ छह अड़तालीस हो जाएगा ये, ठीक है जी। 165 गुणा तीन गुणा सत्रह, अब इसको यही ऐसी रहने देते हैं, यानी कि 165 गुणा इक्यावन रुपए, 165 गुणा इक्यावन रुपए ये रिटेलर का कॉस्ट प्राइस आ गया। अब इस सवाल को आप बिल्कुल भूल जाइए कि सवाल ये है भी, इस लाइन को आप बिल्कुल भूल जाइए। अब सवाल आप इससे आगे पढ़िए। रिटेलर पहले इतने में वॉशिंग मशीन खरीद के लाता है। अब रिटेलर घर में थोड़ा ना लगाएगा अपने, उसके पास तो पहले से घर में वॉशिंग मशीन है। रिटेलर इसे वापस एक ग्राहक को बेचेगा, तो रिटेलर के लिए कॉस्ट प्राइस है, तो रिटेलर इस वॉशिंग मशीन का एक नया लिस्ट प्राइस लगाएगा। रिटेलर इस वॉशिंग मशीन का एक नया लिस्ट प्राइस लगाएगा, एक नया एमआरपी लगाएगा। बोला नया एमआरपी रिटेलर को कितना लगाना चाहिए जिससे कि 25% DISCOUNT देने के बाद रिटेलर 20% लाभ कमा सके। आपको पता है अगर किसी भी सवाल में DISCOUNT प्रॉफिट PERCENTAGE दिया हुआ है तो सवाल में सीपीएमपी का RATIO आसानी से निकाल सकते हैं। अगर किसी भी क्वेश्चन में DISCOUNT प्रॉफिट PERCENTAGE दिया, सीपीएमपी का RATIO निकल जाएगा। रिटेलर को कितना नया एमआरपी, कितना नया लिस्ट प्राइस लगाना चाहिए कि रिटेलर को नए लिस्ट प्राइस पर 25% DISCOUNT देने के बाद कितना फायदा हो, 20% का लाभ हो। तो सीपी बटे एमपी 100 माइनस डी, 100 माइनस पच्चीस पिछहत्तर अपॉन 100 प्लस पी, 100 प्लस बीस एक सौ बीस से किससे चला जाएगा, 15 से, 15 पंजे पिछहत्तर, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस से सीपी से एमपी का RATIO आ गया।
अब यहां पे मेरे दोस्तों क्रय मूल्य तो पता ही चल गया ना, रिटेलर का कॉस्ट प्राइस कितना है, एक सौ पैंसठ गुणा इक्यावन। ये पांच की वैल्यू एक सौ पैंसठ गुणा इक्यावन रुपए, और आपसे सवाल में नया लिस्ट प्राइस आपसे पूछा है मेरे दोस्तों, आठ की वैल्यू पूछी है और ये हो गया। तो यहां इस बेसिकली सवाल में दो अलग-अलग सवालों को मर्ज करके बनाया गया था। पांच से कितनी बार जाएगा मेरे दोस्तों, ये आपका चला जाएगा तैंतीस बार, तो तैंतीस गुणा इक्यावन है तो आठ की वैल्यू भी ये तैंतीस गुणा इक्यावन हो जाएगी, यानी कि आठ तिया चौबीस, चार एकम चार, एंड में चार आएगा, यानी कि तैंतीस। पहली बात तो ये आपका आंसर आएगा आठ गुणा तैंतीस गुणा इक्यावन। अब मैं यहां पूरी कैलकुलेशन तो करूंगा नहीं, जो भी आंसर आएगा वो आठ से कटने वाला होगा। तैंतीस में ग्यारह आ रहा है, तीन आ रहा है, ग्यारह तीन से कटने वाला आएगा। क्या ये नंबर आठ से कटता है? नहीं कटता। आठ से वही नंबर कटेगा जिसके आखिर के तीन अंक आठ से कटते हो। छह सौ चौवालीस, आठ अट्टे चौसठ, चार बच जाएगा, नहीं कटेगा आठ से। ये कट जाएगा क्या? अट्टू मट्टू चौसठ, ये कट जाएगा। आठ पंजे चालीस, ये भी कट जाएगा। इन दोनों ऑप्शन में मैं फंस गया। अब तैंतीस में ग्यारह आ रहा, ग्यारह से कटने वाला नंबर क्या है? नंबर ग्यारह से कट रहा है। ग्यारह का नियम जानते हैं, चार एक पांच चार नौ छह तीन नौ, नौ और नौ का डिफरेंस जीरो कट रहा है। छह और एक सात, सात चार ग्यारह हो गया, और ये छह तीन नौ, हम इनका डिफरेंस देखेंगे, इनका डिफरेंस आ रहा है दो, ये ग्यारह से नहीं कट रहा, खत्म, कोई गुणा की जरूरत नहीं है। बात आई समझ में? आगे आइए, अगला सवाल। एक सेलर एक वस्तु को पच्चीस परसेंट दस परसेंट की छूट देकर पच्चीस परसेंट प्रॉफिट कमाना चाहता है। अगर कॉस्ट प्राइस तीस परसेंट बढ़ा दिया जाए तो उसे पहले के समान प्रतिशत लाभ अर्जित करने के लिए समान अंकित मूल्य पर अब कितने परसेंट की छूट देनी चाहिए? सवाल है ग्रुप डी का। बेटा ये जो सवाल railway ग्रुप डी में आया है ना, ये सवाल मेंस के पेपर में आता है SSC CGL में, और दो हज़ार अठारह, दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार बीस तीन साल लगातार मेंस के पेपर में सवाल आया था। ये क्वेश्चन इतना ज्यादा पॉपुलर है और यहां पे इस बुक में जो है मैंने इसको डिटेल में समझा है, इसी टाइप को, इसी टाइप को एग्जाम्पल के साथ अलग से डिटेल में समझाया हुआ है। ये देखिए, ये वाला जो एग्जाम्पल है, ये जो एग्जाम्पल है सेम टू सेम है, डिट्टो सेम टू सेम की एमआरपी पर इतने परसेंट DISCOUNT देने के बाद इतना परसेंट फायदा होता है, कॉस्ट प्राइस इतना बढ़ जाता है, तो एमआरपी पर कितनी छूट देनी चाहिए कि प्रॉफिट PERCENTAGE में कोई परिवर्तन ना हो।
अगर आपने ये एग्जाम्पल पढ़ा होता यहां से, पहले कौन से पढ़ते फिर एग्जाम्पल करते, फिर उसके बाद ये सवाल आपसे एक सेकंड में सॉल्व होता। मैं पहले बता दे रहा हूं कि सवाल बेशक ग्रुप डी के पेपर में आया है, लेकिन इसका जो वेटेज, इसका जो लेवल है वो CGL मेंस के बराबर है, यानी कि railway का टॉप मोस्ट क्वेश्चन है DISCOUNT का। आप एक बात बताओ, आपने वस्तु के एमआरपी पर 25% और 10% की दो छूट दी, 25% 10% की दो छूट देने से आपको क्या हुआ, 25% का लाभ हुआ। अगर आपने 25% 10% की दो छूट दी है तो आपने सामान पर कुल छूट कितनी दी है, हमें इसकी ब-, अ, जानकारी दी तो कुल छूट आएगा बच्चों 25 और 10 का सक्सेसिव फॉर्मूले से आ जाएगा, 25 प्लस 10 माइनस 25 गुणा 10 बटे 100। क्लियर? यहां तक तो किसी कोई परेशानी नहीं हुई। तो 35 में से 250 बटे 100 ढाई आप घटाओगे तो साढ़े बत्तीस परसेंट, साढ़े बत्तीस परसेंट आपने कुल छूट दी और आपको 25% का लाभ हुआ। आपको DISCOUNT PERCENTAGE दिया गया है, आपको लाभ प्रतिशत दिया गया है। मैं फॉर्मूला बता चुका हूं, किसी भी सवाल में DISCOUNT और प्रॉफिट हो तो सीपीएमपी का RATIO आसानी से निकाल सकते हैं। उस वस्तु के क्रय मूल्य से अंकित मूल्य का अनुपात, सीपी बटे एमपी 100 माइनस डी अपॉन 100 प्लस पी। 100 में से साढ़े बत्तीस घटाओ क्या आएगा, 100 में से साढ़े बत्तीस घटाएंगे 67.5। प्रॉफिट कितने का हो, 25%, 100 प्लस पी, 100 में 25 जोड़ेंगे 125 ही आ गया मेरे प्यारे दोस्तों। क्या यहां तक कोई परेशानी नहीं, ये जीरो। किसी से कट भी रहा है ये है भाई, ये तो आपका पूरा का पूरा मेरे दोस्तों यहां पर 25 से तो कटेगा ही कटेगा 50 बार, और 25 दूनी 50, 17, 25 सत्ते 175, यानी कि 27 बटे 50, 25 से कट गया ये 50 बार कटेगा, 25 पंजे 125 और 25 दूनी 50, 17 बच गया, 25 सत्ते 175। तो वस्तु के क्रय मूल्य से अंकित मूल्य का अनुपात आ गया बच्चों 27 बटे 50। ये सीपी से एमपी का RATIO आ गया 27 बटे 50, लिख दिया हमने। यहां तक ये एक सवाल है, ये एक सवाल हुआ, इसके आगे अब दूसरा सवाल शुरू हो गया है। दूसरा सवाल, सवाल यह है कि अगर कॉस्ट प्राइस 30% बढ़ा दिया जाए, अभी वस्तु का कॉस्ट प्राइस कितना है 27, अगर कॉस्ट प्राइस 30% बढ़ा दिया जाए, 27 को 30% बढ़ा दिया जाए, 30%, 30% बढ़ा दिया जाए, तो आप मुझे एक बात बताओ, कॉस्ट प्राइस है 27 रुपए, अगर आप 27 को 30% बढ़ा दोगे तो नया कॉस्ट प्राइस क्या आ जाएगा, नया कॉस्ट प्राइस क्या आ जाएगा, मुझे इस बात की जानकारी दीजिए जल्दी से। हर चीज अपने आप में भाई 100% होती है, 100% को अगर आप 30% बढ़ाओगे तो कितना हो जाएगी, 130%।
130 परसेंट, हर चीज 100 परसेंट होती है, 100 को 30 परसेंट बढ़ाओगे तो 130 परसेंट हो जाएगी। 130 परसेंट मतलब 130 बटा 100 यानी कि 1.3। तो नया कॉस्ट प्राइस के लिए 27 को वन एक दशमलव तीन से गुणा कर देंगे, ये नया कॉस्ट प्राइस आएगा। किसी भी संख्या को 10 परसेंट बढ़ाओगे 1.1 से गुणा, 20 परसेंट बढ़ाओगे 1.2 से गुणा, 30 परसेंट बढ़ाओगे 1.3 से गुणा। ये नया सीपी आ गया। अब बोला है तो उससे पहले के समान प्रतिशत लाभ अर्जित करने के लिए कितने परसेंट छूट देनी चाहिए? पहले के समान प्रतिशत लाभ अर्जित करना है। पहले कितने का लाभ अर्जित कर रहा था? पहले लाभ अर्जित कर रहा था 25 परसेंट का, आज भी 25 परसेंट लाभ अर्जित करना चाहता है। ये नया कॉस्ट प्राइस है बच्चे, इस नए कॉस्ट प्राइस पर 25 परसेंट प्रॉफिट कमाना चाहता है, 25 परसेंट। तो बताओ सामान को यानी कि कितने में बेचना पड़ेगा? मुझे जवाब दीजिए। ये नया कॉस्ट प्राइस है 27 गुणा 1.3, इस पे 25 परसेंट अगर लाभ कमाना है, 25 परसेंट होता है एक बटे चार, एक बटे चार प्रॉफिट कमाना है तो 5 इतने में बेचना पड़ेगा, मल्टीप्लाई में पांच बटे चार, चार पे एक का प्रॉफिट कमाना है तो पांच बटे चार गुना में सेल करना पड़ेगा। ये आ गया मेरे दोस्तों सेलिंग प्राइस, ये सेलिंग प्राइस आ गया, सामान को इतने में बेचना पड़ेगा। ये एक सवाल हुआ है। दूसरा, अब यहां तीसरा सवाल आ गया, अब कितने प्रतिशत की एकल छूट देनी चाहिए? छूट किस पे दी जाती है? मार्क प्राइस पर। मार्क प्राइस कितना है? 50। अगर 50 रुपए का सामान इतने रुपए में बेचा जाएगा तो कितने DISCOUNT होगा? ये तीसरा सवाल है, इसलिए ये सवाल बाप लेवल है। वस्तु का एमआरपी कितना है? 50 रुपए। 50 रुपए के सामान को आपने बेचा 27 गुणा वन। अब देखो गुणा करने की मुझे कोई जरूरत नहीं है। आप कहोगे सर आपने मल्टीप्लाई क्यों नहीं करी? भाई मुझे क्यों करनी मल्टीप्लाई, मैं तो RATIO लूंगा। 50 रुपए का सामान अगर इतने रुपए में बेचा तो कितना DISCOUNT दिया? तो आप गधों की तरह गुणा करो या आप RATIO ले लो। RATIO लेने से क्या होता है, कैलकुलेशन हल्की हो जाती है। दशमलव से एक जीरो बढ़ा लो और 5 से मेरे दोस्तों ये 500 आपका 100 बार कट गया। 100 में जो भी आंसर आता है वो डायरेक्ट PERCENTAGE में आता है। 27 गुणा 13 दुनिया कर लेगी, 260, 13 की 20 में गुणा 260 और 13 सत्ते इक्यानवे यानी कि 351 हो गया। 27 गुणा 13, 4 से भाग देना है तो मेरे दोस्तों चार अट्ठे बत्तीस, तीन एक हो गया, चार सत्ते अट्ठाईस, फिर तीन बच गया, चार सत्ते अट्ठाईस, सत्तासी, सत्तासी पॉइंट सात पांच, eighty seven point seven five आ गया।
तीन सौ इक्यावन बट्टे चार कर लोगे ना, चार अट्ठे बत्तीस, फिर तीन एक बचेगा, फिर चार सत्ते अट्ठाईस, फिर तीन बचेगा, दसों लगा के जीरो बढ़ा ली, चार सत्ते अट्ठाईस, दो बचेगा, चार पंजे बीस। यानी कि अगर आप पचास का सामान इतने में बेचोगे तो इसका मतलब है अगर किसी वस्तु का एमआरपी सौ है तो सौ का सामान सत्तासी पॉइंट सात में बिका, तो सौ से कितना कम है, बारह पॉइंट दो पांच कम है। तो यानी कि आपने बारह पॉइंट दो पांच परसेंट का DISCOUNT दिया। सौ में जो भी आंसर आएगा PERCENTAGE में आएगा, और डी ऑप्शन इस सवाल का आंसर है डी। देख लीजिए आप, तो इस सवाल में एक क्वेश्चन ये, दूसरा ये और तीसरा ये, तीनों को मिक्स किया गया है, तब जाके आंसर आएगा। आगे चलेंगे सत्ताईसवां सवाल। एक वस्तु को पांच सौ रुपए के एमआरपी पर पच्चीस साठ एक्स परसेंट की तीन लगातार छूट देने के बाद तीन सौ तीन पॉइंट छह में बेचा गया। अगर उसी वस्तु को तैंतीस प्लस एक्स परसेंट की सिंगल छूट देकर बेचा जाए तो सेलिंग प्राइस क्या होगा? बहुत बढ़िया सवाल है भाई। एक वस्तु को पांच सौ रुपए के एमआरपी पर तीन छूट देंगी, पहली छूट देगी पच्चीस परसेंट की, दूसरी आठ परसेंट की, तीसरी एक्स परसेंट की, और उसके बाद तीन सौ तीन पॉइंट छह रुपए में बेचा जाता है। यही है ना? तो भैया इतना कंफर्म है कि अगर ये सवाल सॉल्व करना है तो मुझे एक्स का मान निकालना पड़ेगा। जब तक एक्स का मान नहीं निकलेगा सवाल सॉल्व नहीं होगा। वस्तु का एमआरपी कितना है? पांच सौ रुपए। पांच सौ रुपए पर पच्चीस परसेंट की छूट दी। अगर आप सौ रुपए पर पच्चीस परसेंट की छूट दोगे, हर सौ परसेंट पे पच्चीस परसेंट की छूट दोगे तो कीमत कितनी रहेगी? पचहत्तर परसेंट, पॉइंट सेवन फाइव। फिर आपने आठ परसेंट की छूट दी, सौ परसेंट पे आठ परसेंट की छूट दोगे तो कितनी कीमत रह जाएगी? सौ में से आठ परसेंट घटाओ, बानवे परसेंट, पॉइंट नाइन टू। फिर आपने इस पे एक्स परसेंट छूट और दी, आपने इसी प्राइस पर पच्चीस परसेंट आठ परसेंट छूट देने के बाद जो प्राइस है एक्स परसेंट छूट और दी, और फाइनली सामान को आपने तीन सौ तीन दशमलव छह रुपए में बेचा। इतने रुपए का सामान आपने इतने रुपए में बेचा मेरे प्यारे भाई, तो मुझे बताओ कि आपने कितना DISCOUNT दिया होगा। इसके लिए भी आप क्या कर लीजिए, इसके लिए भी मेरे दोस्तों आप RATIO ले लीजिए। हर चीज की कैलकुलेशन का एक ही समाधान, RATIO बाबा। दशमलव से दो जीरो कटा कट गया, यहां जीरो बढ़ा लेते हैं मेरे दोस्तों, दशमलव से ये दो दशमलव से दो दशमलव कट गया, और कुछ काटना है तो काट लीजिए मेरे दोस्तों। देखो बानवे में तेईस आ रहा है, तेईस से जरूर कटेगा, तेईस चौका बानवे, तेईस से कम तेईस, सात तीन, तेईस तिया उनहत्तर और तेईस दूनी छियालीस, तेरह सौ बीस।
पांच चौक बीस होता है तो बीस से जरूर काटेंगे, ये आ जाएगा मेरे दोस्तों दो छिक्का बारह, दो छिक्का बारह छियासठ, पिछहत्तर छियासठ तीन से जरूर काट रहा है तो पच्चीस बार काटेंगे और ये मेरे दोस्तों हम बाईस बार काटेंगे, यानी कि पच्चीस RATIO बाईस आ गया सॉल्व करने पर। यानी कि जब आप एक्स परसेंट DISCOUNT देते हो तो पच्चीस की वस्तु बाईस की हो जाती है, यानी कि DISCOUNT कितना है तीन का, पच्चीस पर एक बटे पच्चीस चार परसेंट, तीन बटे पच्चीस बारह परसेंट, तो बारह परसेंट मेरे दोस्तों DISCOUNT है थर्ड टाइम। तो एक्स की जो वैल्यू बारह के बराबर है, एक्स की जो वैल्यू है बारह। अगर आपसे इस सवाल में एक्स का मान पूछा होता बारह, तो जब भी ऐसा सवाल आए आप हमेशा RATIO से बनाओगे। बोला है अगर वस्तु पर 33 प्लस एक्स की सिंगल छूट दी जाए तो सेलिंग प्राइस क्या होगा, एक्स का मान बारह है तो 33 प्लस एक्स क्या आएगा, 33 प्लस बारह पैंतालीस परसेंट। अगर वस्तु के मार्क प्राइस पर 45 परसेंट की छूट दी जाए तो सेलिंग प्राइस क्या आएगा भैया, आप नहीं कर सकते क्या, पांच सौ रुपए मार्क प्राइस है, पांच सौ रुपए पर 45 परसेंट की छूट दोगे तो सामान बिकेगा कितने में, पांच सौ के पचपन परसेंट में। सौ परसेंट में से पैंतालीस परसेंट घटाइए, पांच सौ रुपए के पचपन परसेंट में बिकेगा, जो कि कितना आ जाएगा मेरे प्यारे भाई, दो सौ पिछहत्तर। PERCENTAGE से दो जीरो कट गया, दो सौ पिछहत्तर रुपए इस सवाल का आंसर है, डी ऑप्शन। अब बताइए ऐसी कौन सी मुश्किल बात थी जो आप नहीं कर पाए। सवाल नंबर अट्ठाईस, अट्ठावन हजार पर तीन छूट दी गई, पांच दस एक्स परसेंट की एक्स का मान बताए। बिल्कुल ऐसा ही सवाल है बच्चों, बिल्कुल ऐसा ही सवाल है, बस डाटा चेंज है। इस सवाल को आप सॉल्व करो, हर एक बच्चा जो भी पढ़ रहा है इस सवाल को सॉल्व करेगा और मुझे कमेंट में बताएगा। हर बच्चे से मुझे इस सवाल का आंसर चाहिए ही चाहिए, चाहे दुनिया इधर से उधर हो जाए। Please solve this question, solve कर दीजिए। अगला सवाल rrb ग्रुप डी के पेपर का है, उनतीसवां बनाते हैं, इसे तो बनाना ही पड़ेगा। एक दुकानदार ग्राहकों के लिए दो स्कीम, या तो तीस परसेंट बीस परसेंट की लगातार छूट या दो खरीदे एक मुफ्त पाए लाया है। इन दोनों योजनाओं में कुल DISCOUNT में पॉजिटिव अंतर कितना है? ये तो बेकार सवाल है यार। एक दुकानदार दो स्कीम चला रहा है, या तो तीस परसेंट बीस परसेंट की दो लगातार छूट ले लो। तीस परसेंट बीस परसेंट की दो लगातार छूट कितनी है, कितने के बराबर है? तीस प्लस बीस माइनस तीस गुणा बीस बटे सौ, तीस प्लस बीस माइनस तीस गुणा बीस बटे सौ, यानी कि पचास में से छह घटाऊंगा चौवालीस परसेंट।
तीस बीस परसेंट की लगातार छूट, या फिर दो खरीदे एक मुफ्त पाए, यानी कि आपने ग्राहक को टोटल तीन वस्तु दी, तीन में से आपने दो का ही पैसा लिया, एक फ्री है, तो एक बटे तीन का मतलब तैतीस सही एक बटा तीन परसेंट, ये DISCOUNT है। आपसे पूछा है इन योजनाओं में कुल DISCOUNT में पॉजिटिव अंतर क्या है, इनका डिफरेंस आपसे पूछा है। तो चौवालीस में से आपको तैतीस सही एक बटा तीन घटाना है, तो क्या आ जाएगा भैया, दस सही दो बटा तीन। घटाना नहीं जानते ना आप लोग, हैं? ये नंबर तैतीस से बड़ा है, चौंतीस से छोटा है, तो चौवालीस में से पहले आप चौंतीस घटा लीजिए दस, नीचे ये तीन ही रहेगा, और यहाँ तीन में से एक घटा लीजिए दो, दस सही दो बटा तीन परसेंट। ये घटाने का तरीका है, ये ट्रिक है। क्या मैं आगे बढ़ सकता हूं कि मैंने उनतीस सवाल कर लिए हैं। rrb ग्रुप डी का एक और सवाल जो कि सवाल नंबर थर्टी है। X placed an order for बीस शर्ट मार्क्ड एट साढ़े सात सौ। एक्स ने साढ़े सात सौ रुपए मार्क प्राइस वाली बीस शर्ट ऑर्डर करी। शॉपकीपर बीस परसेंट DISCOUNT देता है बीस शर्ट की खरीद पर। He also allowed an additional exemption of पांच सौ रुपए because of the payment was made in cash. अगर आप कैश में पेमेंट करोगे तो पांच सौ रुपए की एक एक्स्ट्रा छूट भी मिलती है। Selling price of each shirt is same, her shirt का सेलिंग प्राइस सेम है, तो आपसे पूछा है प्रत्येक शर्ट का फाइनल सेलिंग प्राइस क्या है। फाइनल सेलिंग प्राइस नहीं निकाल सकते भाई साहब। एक्स है बेवजह बीस शर्ट ऑर्डर करी, एक शर्ट है साढ़े सात सौ रुपए की, तो बीस शर्ट कितने रुपए की हो जाएंगी, पंद्रह हजार रुपए की, पिछहत्तर दूनी डेढ़ सौ, पंद्रह हजार रुपए की इकट्ठे बीस शर्ट ऑर्डर कर ली ठेला से, मेरी तरह मैं भी ऐसी करता हूं। फिर दुकानदार ने बीस परसेंट DISCOUNT दिया, पंद्रह हजार पे बीस परसेंट DISCOUNT दिया तीन हजार रुपए, पंद्रह हजार का बीस परसेंट तीन हजार रुपए, तो यानी कि पेमेंट कितना करना है, बारह हजार रुपए। बीस शर्ट आपको पड़ी बारह हजार रुपए की, लेकिन आपने पर्स निकाल कर तुरंत कैश में पेमेंट किया है, तो दुकानदार ने आपको पांच सौ रुपए की और छूट दी, बारह हजार रुपए में पांच सौ रुपए और कम देने, यानी कि सारी शर्ट दुकानदार ने आपको इतने में बेची है, आपने इतने रुपए में खरीदी है मेरे दोस्तों बीस शर्ट, तो एक शर्ट का सेलिंग प्राइस क्या आएगा, बीस से डिवाइड कर दीजिए, बारह हजार बटे बीस छह सौ, पांच सौ बटे बीस पच्चीस, छह सौ अलग अलग डिवाइड कर दो बीस से ना, यानी कि आ जाएगा पांच सौ पिछहत्तर रुपए। ए ऑप्शन आंसर। आसान सा सवाल। सवाल है आपके सामने यहां पर इकतीस, दो सवाल और हैं। एक वस्तु का सेलिंग प्राइस दस परसेंट बीस परसेंट की छूट के बाद पंद्रह सौ अड़तालीस रुपए है। यदि कॉस्ट प्राइस मार्क प्राइस का 50% है, सीपी मार्क प्राइस का 50% है, तो आपसे पूछा है लागत मूल्य या फिर हिंदी में कॉस्ट प्राइस कितना है। rrb RPF sub inspector का सवाल है यार, मुझे तो नहीं लगता इसमें कोई परेशानी है। सवाल में कहा गया है 10% 20% की दो छूटों के बाद एक वस्तु का सेलिंग प्राइस 1548 रुपए है। आप फॉर्मूले से भी कर सकते, RATIO से भी। भाई DISCOUNT किस पे दिया जाता है? मार्क प्राइस पर। अगर आप 10% DISCOUNT दोगे, 10% DISCOUNT देने का मतलब 10 का सामान 9 में, फिर आप 20% DISCOUNT दोगे 1/5, 1/5 DISCOUNT का मतलब 5 का सामान 4 में, 20% DISCOUNT 1/5, 10% DISCOUNT 1/10, ये आ जाएगा भाई साहब। ये DISCOUNT दिया जाता है एमआरपी पे, ये मार्क प्राइस से सेलिंग प्राइस का RATIO आ गया मेरे प्यारे भाई, जो कि आ जाएगा 36/50 यानी कि 18/25। अब आपको यहां पे सेलिंग प्राइस दिया हुआ है 1548 रुपए, मुझे बता दो जल्दी से कितने गुना है, इतना तो आपको अब बताना ही पड़ेगा कितने गुना है ये। तो 18 से काटेंगे अट्ठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस और दस अट्ठारह छिक्का एक सौ अट्ठासी गुना, तो वस्तु का एमआरपी भी 25 का 86 गुना आ जाएगा, एट्टी, अ, ट्वेंटी फाइव का 86 गुना। ये वस्तु का अंकित मूल्य आ गया। लेकिन अंकित मूल्य पूछा नहीं, आपसे पूछा लागत मूल्य। अब लागत मूल्य क्या है? लागत मूल्य अंकित मूल्य का 50% है, तो कॉस्ट प्राइस जो है वो मार्क प्राइस का 50% है, यानी कि आधा इसका आधा। अब 2 से छियासी तैतालीस बार कट गया, तो 25 गुणा चालीस हजार, पच्चीस तिया पिछहत्तर, यानी कि एक हजार पिछहत्तर रुपए। तो एक हजार पिछहत्तर रुपए साफ सुथरा आपका कॉस्ट प्राइस आ गया। ये आपका आंसर है सी। rrb RPF sub inspector के पेपर का सवाल था। अब मैं आपको मेरे प्यारे भाई इसका आखिरी सवाल कराने वाला हूं इस चैप्टर का, जो कि होगा सवाल नंबर 32। और मुझे पूरा विश्वास है कि अगर आपने वीडियो ढंग से देखी है और अच्छे से आपने समझा है तो इन 32 सवालों से आपने कुछ ना कुछ जरूर सीखा होगा। DISCOUNT के one of the best quality questions थे अलग-अलग जो railway में पूछे गए हैं। ठीक है जी, आइए। एक व्यापारी मार्क प्राइस पर 5% की छूट देता है और 14 वस्तु खरीदने पर 2 वस्तु फ्री देता है और उसके बाद 33% का लाभ कमाना चाहता है, 33% का। यह मानते हुए कि ग्राहक 14 वस्तु के लिए भुगतान करता है, तो वस्तु का अंकित मूल्य, वस्तु का अंकित मूल्य क्रय मूल्य से कितने परसेंट अधिक है? वस्तु का मार्क प्राइस कॉस्ट प्राइस से कितने परसेंट ज्यादा है, ये आप मुझे बताएंगे जल्दी से। ये तो आपको बताना ही पड़ेगा मेरे भाई।
देखो, हालांकि इस सवाल को करने के कई सारे तरीके हो सकते हैं, पर मैं आपको बेस्ट तरीका बताऊंगा। आप यहां फॉर्मूला भी लगा सकते हो, RATIO भी लगा सकते हो, जो आपको पसंद आए वो आप कर लीजिए। मैंने आपको समझाया है कि मार्कअप PERCENTAGE और DISCOUNT PERCENTAGE का जब आप सक्सेसिव लगाओगे तो मेरे दोस्तों आपका प्रॉफिट PERCENTAGE आएगा। या फिर अगर आप कुल छूट निकाल लो, कुल लाभ आपको दिया है वहां से भी हो जाएगा। एक व्यापारी एक वस्तु के अंकित मूल्य पर पांच परसेंट की छूट देता है, एक व्यापारी एमआरपी पर पांच परसेंट की छूट देता है, फिर उसके बाद चौदह वस्तु खरीदने पर दो वस्तु फ्री देता है। यानी कि दुकानदार ने ग्राहक को चौदह दो सोलह वस्तु दी, सोलह में से दो वस्तु फ्री है, यानी कि एक बटे आठ साढ़े बारह परसेंट। कितना हो गया जी? साढ़े बारह परसेंट, साढ़े बारह परसेंट, यानी कि पांच परसेंट और साढ़े बारह परसेंट की दो लगातार छूट दी गई है। पांच परसेंट और साढ़े बारह परसेंट की दो लगातार छूट दी गई है। सॉरी, चौदह और दो सोलह, हाँ एक बटे आठ, साढ़े बारह परसेंट हो गया, बिल्कुल ठीक। पांच परसेंट और साढ़े बारह परसेंट की दो लगातार छूट दी गई है और दो लगातार छूट देने के बाद तैंतीस परसेंट का लाभ होता है। पूछा है अंकित मूल्य क्रय मूल्य से कितने परसेंट ज्यादा है। अब मैं आपको समझाऊं होता क्या है। होता यह है कि पहले आप सामान खरीद के लाते हो, फिर आप उसके एक मार्क प्राइस फिक्स करते हो, और आपको नहीं पता, आपको सवाल में बताया नहीं गया कि मार्क प्राइस कॉस्ट प्राइस से कितने परसेंट ज्यादा है। फिर आप मार्क प्राइस पे पांच परसेंट की छूट देते हो, फिर हर चौदह वस्तु की खरीद पर दो वस्तु फ्री देते हो, यानी कि हो गया दो बटा सोलह, एक बटा आठ, साढ़े बारह परसेंट DISCOUNT. और तब जाके आप सामान को फाइनली बेचते हो, और सामान को बेचने से आपको क्या हुआ, सीपी से एसपी सामान को बेचने से आपको तैंतीस परसेंट का लाभ हुआ, तैंतीस परसेंट का लाभ हुआ। आपसे पूछा अंकित मूल्य क्रय मूल्य से कितना परसेंट ज्यादा है, यानी कि इन तीनों का सक्सेसिव ही तैंतीस परसेंट प्रॉफिट के बराबर है। हमें नहीं पता वस्तु का मार्क प्राइस कॉस्ट प्राइस से कितना परसेंट ज्यादा है, मुझे सीपीएमपी का RATIO नहीं पता। मार्क प्राइस फिक्स करने के बाद आपने पांच परसेंट DISCOUNT दिया, एक बटे बीस, एक बटे बीस DISCOUNT का, DISCOUNT का मतलब बीस का सामान उन्नीस में। फिर आपने साढ़े बारह परसेंट DISCOUNT दिया, एक बटे आठ, आठ का सामान सात में। भाई हर चौदह वस्तु खरीद पर दो वस्तु फ्री, यानी कि सोलह आर्टिकल आप देते हो ग्राहक को, जिसमें से दो फ्री हैं, एक बटे आठ DISCOUNT है, एक बटे आठ DISCOUNT का मतलब आठ का सामान सात में। इन तीनों की सीधी सीधी गुणा तैंतीस परसेंट लाभ के बराबर है। तैंतीस परसेंट लाभ का मतलब अगर क्रय मूल्य सौ रुपए है तो सौ रुपए का सामान एक सौ तैंतीस में बिका, अगर क्रय मूल्य वस्तु का सौ रुपए तो सौ रुपए का सामान एक सौ तैंतीस में बिका।
सीधी सीधी गुणा करनी है मेरे दोस्तों। आप बोलोगे हाँ जी सर, उन्नीस सत्ते एक सौ तैतीस तो कट ही गया, बीस पंजे सौ कट गया, ये उधर चला जाएगा। तो एमपी से सीपी का RATIO आ गया मेरे प्यारे दोस्त आठ बटे पांच, ये आ गया। यानी कि अगर वस्तु का कॉस्ट प्राइस पांच है तो मार्क प्राइस आठ है, तो मार्क प्राइस कॉस्ट प्राइस से कितना ज्यादा है, तीन बटे पांच। वस्तु का अंकित मूल्य क्रय मूल्य से कितना ज्यादा है, तीन बटे पांच, सिक्सटी परसेंट। हो गया। ये बहुत अच्छे लेवल का सवाल है, ये इसका प्रॉपर बेसिक कॉन्सेप्ट है जो आपको पेपर में लिखना नहीं है, और ये इसका सॉल्यूशन है। एक ही लाइन में आंसर आएगा अगर आप इस सवाल को RATIO मेथड से करोगे तो, एक ही लाइन में आना है, एक से ज्यादा फालतू लाइन आपको लिखनी नहीं है, चाहे कितना भी कैलकुलेटिव डाटा वाला सवाल क्यों ना आ जाए दुनिया में, ठीक है। तो ये है मेरे दोस्तों बढ़िया बढ़िया DISCOUNT के सवाल जो आपने यहां मेरे साथ प्रैक्टिस किए, ठीक है जी। और अगर आपको और भी क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं तो मैं आपको बता चुका हूं, वो आपको केवल और केवल हमारी इस railway की 4000 प्लस जो कंप्लीट प्रैक्टिस बुक है इसमें मिलेंगे, ठीक है जी। गणित मैथमेटिक्स के लिए, railway के हर एग्जाम के लिए मेरे भाई, ठीक है ना। इसमें मैंने DISCOUNT के लगभग 100 क्वेश्चंस डाले हैं, तो आप उनको भी जरूर सॉल्व करके देखिएगा। अच्छे अच्छे सवाल मैंने आपको करवा दिए। ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स में जरूर बताएं। आपने इन 32 में से कुल कितने सवाल ठीक करें ये भी हमें जरूर बताएं। डेली बहुत मेहनत से मैं क्लास रिकॉर्ड करके लिए, अ, रिकॉर्ड करके अपलोड कर रहा हूं। बहुत सारे चैप्टर्स मैंने यहाँ पे पढ़ा दिए हैं। अब प्रॉफिट लॉस DISCOUNT हमारा कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट आप कौन सा चैप्टर पढ़ना चाहते हो ये भी मुझे बताएं कि अब हमारे पास सारे रास्ते खुले हैं। अब हर अर्थमेटिक का हम जो मर्जी चाहें वो चैप्टर शुरू कर सकते हैं। आपको किस में ज़्यादा परेशानी आ रही है वो मुझे बताएं, वो मैं आपको करवाऊंगा मेरे भाई, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। ज़्यादा से ज़्यादा इस सीरीज को प्रमोट करें, उन बच्चों तक ये वीडियो पहुंचाएं जिनको गणित से बहुत डर लगता है, जो सिलेक्शन लेने के काबिल तो हैं लेकिन वो अच्छे सवालों की प्रैक्टिस नहीं कर पा रहे। और railway के अच्छे अच्छे सवाल जो भी बच्चा प्रैक्टिस करना चाहता है, आपका साथी बंधु दोस्त, उन तक ये वीडियो जरूर शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद मेरे प्यारे भाई, बाय।